चलिए जी तो एक और सेशन की शुरुआत करते हैं। नींद सही आ रही है आप लोगों को? बढ़िया आ रही है? मुझे नहीं आ रही लेकिन। बच्चों का डर निकालते निकालते मैं खुद थोड़ा सा डरा हुआ हूँ कि पता नहीं ये पेपर में क्या करके आएँगे। तो मैं तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, लेकिन मुझे थोड़ी सी ये चिंता आएगी ये करके क्या आएँगे। क्योंकि <clears throat> शुरुआत से ही, खैर ये तो एक एक ये मानो कि एक शुरुआती दौर है एग्ज़ाम का, लेकिन रियली मैं कसम से बता रहा हूँ, मुझे ये ज़रूर पता है कि बच्चों ने जो जो मैंने कहा है वो छोड़ के सब कुछ करने की कोशिश की है। ये ये सच है, कड़वा है लेकिन सच है। इसलिए थोड़ा सा <clears throat> मैं कल डॉक्टर को भी बोल रहा था कि यार मुझे पाँच छः दिन से, तो मैंने उसको ये बोला कि जब से तुमने अपना बेसिक सा ये रूटीन बताया मुझे, तब से मुझे नींद नहीं आ रही। तो उसने कहा कि ऐसा तो होता ही नहीं, जो छोटी मोटी एक्सरसाइज करने के बाद तो नींद अच्छी आएगी। तो मुझे ये बात रात को समझ में आई कि नींद सही से नहीं आने का कारण क्या है, और वो एक कारण ये है कि आप लोगों की तरफ से थोड़ा सा ये डर है, क्योंकि आप <clears throat> चाहे ऑनलाइन में देखो, एप्लीकेशन में देखो, सब जगह का जो माहौल देखता हूँ तो बच्चों में किसी भी काम के प्रति उत्साह कम है और डिस्ट्रैक्ट अपने रास्ते से ज़्यादा रहते हैं। और मेरा यही प्रयास था, ये बड़े बड़े सेशन बार बार बुलाना, दिन में तीन तीन चार चार सेशन रखना, ताकि तुम्हारे साथ ये कनेक्ट रह सकूँ और इस चीज़ में थोड़ा सा सुधार कर सकूँ। अब पता नहीं कर पाए नहीं कर पाए, तो उसी चीज़ का एक अंदर एक थोड़ा सा डर बना हुआ है कि आप पेपर में बैठोगे फिर तुमने वही कलाकारी करोगे और पूरी मेहनत की जो फल मिलना चाहिए था, जो रिजल्ट मिलना चाहिए था, वो पता नहीं उसके साथ तुम क्या खेल खेलोगे, क्या समझौता करोगे। तो वो चीज़ समझ आई, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ ये चीज़। यहाँ तो बढ़िया है, ठीक है, जो मिला मिला, लेकिन सभी लोगों के लिए है, जो चीज़ें आपको बार बार समझाने की कोशिश करता हूँ, प्रयास करता हूँ, उन पे ज़्यादा नहीं बोलता यार, सौ प्रतिशत मत करो, लेकिन सत्तर प्रतिशत उन्हें मानो। आप लोगों के भविष्य की बात है, आपके फ्यूचर की बात है। मैं जैसे बच्चों को बोलता भी हूँ कि दोस्त, सफल होने के लिए हमें एक्यूरेट टाइम टेबल की ज़रूरत ही नहीं है। रियली में एक्यूरेट टाइम टेबल का मतलब है कि छः से सात ये करो, नॉर्मल रखो कि आज का दिन का मेरा एक टाइम टेबल ये था, मैंने अपने को फॉलो कर लिया, कल की बात कल करेंगे, आज को शानदार बनाओ। जितने लोग भी आप में से अपना पेपर देने जाएँगे, चाहे वो किसी भी माध्यम से हम लोगों से पढ़े हों, तो एग्जाम में वो छोटी छोटी गलतियों को नहीं दोहराएँगे। आज का पूरा दिन भी इसी चीज़ को समर्पित है कि सवाल को ध्यान से पढ़िएगा, अगर नहीं आता होगा तो स्किप करिएगा। कुछ ऐसे भी आते हैं, मान लिया बेटा आपने जीएस में, बायोलॉजी में आपने ब्रेन न्यूरो के बारे में कुछ नहीं पढ़ा है जी, और तुम उसके सवाल में समय खराब करने लगो, तो वो समझदारी है ही नहीं। इसे बंद कर दो, बहुत ज्यादा ब्राइट कर रहा है ना, बंद करें लाइट को। धनंजय जी याद रखना दोस्त, कोई सवाल मैच नहीं होता। अपनी शिफ्ट से जस्ट पहले पेपर का एनालिसिस बहुत ही निगेटिव इंपैक्ट डालता है, ये ये पॉजिटिव नहीं है। देखो चीज वो होती है, नौकरी मिलनी है दोस्त अपने पढ़े हुए से। मान लिया कोई एग्जाम होता है, सपोज आप आपका एक दो तीन को पेपर है, एक तारीख वाला, मैं रियली में बता रहा हूं, बाद वाले बच्चों की वाट लगने का मुख्य कारण यही है। अगर जिस थॉट प्रोसेस से मैं सोचता हूं उसके हिसाब से सबसे अच्छा पेपर होना चाहिए जो सबसे पहले शिफ्ट का होता है।
आपको नहीं, आपको रियली में नहीं पता। जैसे बॉडी में हर एक केमिकल का एक कंपोजिशन है कि भाई ये अगर दशमलव ज़ीरो फाइव परसेंट से ज़्यादा होगा तो ये बीमारी हो जाएगी। तो बहुत माइनर माइनर चीज़ें हैं कंपटीशन में, जिन्हें आप कभी अपने दिमाग में भी नहीं लाते। आपको लगता है कि कंपटीशन सिर्फ़ क्या है? आए थोड़ा बहुत पढ़े, एग्ज़ाम दिया, नहीं दोस्त। कंपटीशन हमारे छोटे मोटे हज़ारों पॉइंट का एक एक रिज़ल्ट है। मेरा ये मानना है और मैं अपने टीचिंग एक्सपीरियंस को आपके साथ बहुत खुले दिल से और ईमानदारी से शेयर करता हूँ कि किसी और चीज़ का तो एक्सपीरियंस है नहीं। मैं कहूँ कि भाई ये ईंटें चुनने का मुझे एक्सपीरियंस है, या मैं कहूँ कि वो भाई वो जो एक पैक में आग लगा के पिलाने का, पीने का एक्सपीरियंस है, वो तो है नहीं। तो तो जो अपनी लाइफ के 10-12 साल ये टीचिंग में दिए हैं, खासकर कॉलेज वाले नहीं, कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम में, तो वो शेयर करता हूँ आपके साथ। सबसे फ़र्स्ट शिफ्ट वालों का पेपर सबसे अच्छा होगा और उनका थोड़ा एडवांटेज यही है, आधा प्रतिशत एक प्रतिशत का एडवांटेज यही है कि वो कहीं से इन्फ्लुएंस या डिस्ट्रैक्ट नहीं है। इनके बाद वालों की मैंने कहा तो कि ये जो यूट्यूब यूनिवर्सिटी है, इसका निर्माण बहुत अच्छी चीज़ के लिए हुआ था दोस्त। इसका निर्माण हुआ था कि जो लोग पढ़ नहीं सकते, दूर दराज के एरिया से जुड़े हुए हैं, तो एक संसाधन था। रियल में यूट्यूब का एजुकेशनल से मतलब नहीं था, यूट्यूब का मतलब था एंटरटेनमेंट से। तो शेयर the some information, कुछ इंफॉर्मेशन शेयर करने से वो था। धीरे धीरे लोगों ने इसको एजुकेशन में अप्लाई किया और धीरे धीरे इसमें गंदगी फैली। जैसे कि मैं भी मैं भी दोस्त बड़े अच्छे से, मैं भी एक एक शिफ्ट में एक सेंटर पर जाके हल्ला मचवा सकता हूँ, कोई दिक्कत थोड़ा ना है। मुझे क्या करना है, गाड़ी उठा के किसी एक सेंटर पे चला जाऊँगा। सिर्फ व्यू और सब्सक्राइबर से काम नहीं चलता, या हमारे बेसिक एथिक्स और बेसिक फंडामेंटल है। जब आप दूसरी शिफ्ट में जाओगे, अगर आप अब पहले शिफ्ट में दोस्त ये है, पहले शिफ्ट में ये कह दिया किसी ने कि भैया चार सवाल गणित के भी आ गए, और आप सुन रहे हो ना, चार सवाल गणित के भी आ गए, आप सुन रहे हो ना, आपकी लंका लगने वाली है, वाट लगने वाली है।
यार इन चार सवाल से मेरिट डिसाइड नहीं होती, लेकिन एग्ज़ाम से पहले तुम्हारा मोरल पचास प्रतिशत डाउन है। अब तुम्हारे जहाँ तुम आत्मविश्वास से भरे हुए थे, अब तुम्हारे दिमाग के एक कोने में यार पता नहीं क्या हुआ यार, गणित भी आ रहा है यार, मैंने तो पढ़ ही नहीं रखा। कुछ बच्चे इंटरनेट, कुछ गूगल, जो पढ़ के रिवाइज का टाइम था वो तो छोड़ दिया, इन चार के चक्कर में अब डिस्ट्रैक्ट हो गए। आज से पाँच साल पहले नहीं था क्या पेपर एनालिसिस या बच्चों के नौकरी नहीं मिलती थी? आज से पाँच साल पहले नहीं था। फिर शाम को निपटे, इस शिफ्ट में गणित के भी सवाल थे और इस शिफ्ट में थोड़ा मुश्किल सवाल आ गए, न्यूमेरिकल बहुत ज़्यादा आ गए। अच्छा, अब बेचारा पूरी रात भर जो अपना पढ़ावा रिवाइज करना था, अब पूरी रात बेचारे ने फॉर्मूले फॉर्मूले देखने में ही दे दिए। एक सवाल केमिस्ट्री का भी देखना मिला, बेचारा उठा लिए लेक्चर पूरी रात भर, जो उसे अपना पढ़ के जाना था पढ़े हुआ उसको तो छोड़ दिया और बेचारा नए के खोज में लग गया। अगले दिन पेपर में वाट लगना तय है। ये इंप्रूवमेंट की निशानी नहीं है दोस्त। एग्ज़ाम चलते हुए, एग्ज़ाम शिफ्ट के दौरान जो पेपर एनालिसिस देखें और जो कराएँ, उससे बड़ा आज की डेट में गुनहगार कोई नहीं है। उस, उससे ज़्यादा बड़ा गुनहगार कोई हो ही नहीं सकता। उसने तो तुम्हें भगा भगा के मारा भाई, ऐसी धुलाई करी तुम्हारी कि तुम्हारी धुलाई हो गई, कंपटीशन में मोरल डाउन हो गया और तुम्हें हीरो तुम्हें लग रहा भाई वाह भाई कमाल कर दिया भाई। हर शिफ्ट अपने पैटर्न से बाहर नहीं जाएगी। हर शिफ्ट में हमें पता है कि दो चार चीजें, दो चार सवाल बाहर से बनते ही है, तो उन दो चार सवाल की वजह से उन्हें इतना हाईलाइट करके बता देना कि बच्चा बेचारा अपने मेन एक सौ छियानवे को छोड़ के इन चार को पढ़ने चला जाए तो 50 प्रतिशत तो तुम्हारी धुलाई कंपटीशन से बाहर के लिए हो चुकी है। क्यों? जो प्रेशर है वो वो बस आपने जिसने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है उसे सिर्फ प्रेशर को मैनेज करना है एग्जाम हॉल में और कुछ नहीं। और जिसने नहीं पढ़ रखा उसके लिए तो खोने के लिए कुछ है ही नहीं। ये खेल है। तो आपसे मेरा ये निवेदन रहेगा कि अपने एग्जाम से पहले ये भूल जाओ दोस्त कि इससे पहले कोई एग्जाम हुआ है। अपने शिफ्ट को हर एक बच्चा पहले शिफ्ट मान के जाएगा और पेपर एनालिसिस जैसे चीजों में रियल में पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। और रियली में जो जो रियल टीचर होंगे, जो रियल मेंटोर्स होंगे, वो आपको कभी सजेस्ट नहीं करेंगे। और मेरी इस बात को अगर कोई सुनेगा भी तो वो सकारात्मक लेगा। आप ऑनलाइन से भी हमारी ये निवेदन और प्रार्थना है सभी अध्यापक गणों से, ट्यूटर मेंटोर से, कि पेपर के एनालिसिस जैसी चीजें करके बच्चे को डिमोटिवेट प्लीज मत कीजिए। बाद में जब ये सारी शिफ्ट हो जाएँगी, प्रॉपर उनका सॉल्यूशन करवाइए आप लोग, तब बढ़िया मजा आए। पावर सिस्टम का एक हिस्सा है हमारा ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन। आज का दिन भी आप ही लोगों के लिए समर्पित है, तो आराम से तीन चार बजे तक छोटे मोटे जितने भी क्लासेज है वो रखेंगे, फिर रिवाइज करेंगे। थकान बहुत लगी मुझे, गले में दर्द भी अच्छा खासा है, तो बच्चों को भी डेफिनेटली लगी होगी। और अच्छी बात है कि पढ़ने में लगी है, ये नहीं है कि भाई घूम के आए जी थकान लग गई, तो बढ़िया बात है। अगर वो एहसास है, वो फील है, बढ़िया है जी। पहली चीज तो बेटा ये फॉर्मूला लिखा है, ये पेपर के लिए बड़े खास है जनरेशन वाले, फटाफट से देख लो। नींद आ रही है दोस्त? हम्म, नहीं आ रही? Very good. Load factor average load बटे maximum demand, load factor unit जो जितनी जनरेट होती है अपॉन में मैक्सिमम डिमांड और इनटू टाइम, जितनी यूनिट जनरेट है, लोड फैक्टर मैक्सिमम डिमांड और टाइम, एवरेज लोड 24 घंटे पर यूनिट अपॉन जितना समय है वो, लोड फैक्टर सदैव एक से कम, डिमांड फैक्टर भी एक से कम, प्लांट कैपेसिटी फैक्टर भी दोस्त एक से कम। रिजर्व कैपेसिटी है तो plant capacity minus maximum demand, plant use factor station output, plant capacity time, diversity factor बेटा मिलेगा एक से ज्यादा। फिर हमने ओ,
डाइवर्सिटी
है?
नहीं इसी में
फ्यूजिंग फैक्टर तो इसमें फ्यूज में होता है।
यूटिलाइजेशन फैक्टर
अरे ये लिख तो दिया,
वो सर एक से ज़्यादा होता है।
एक से कम मिलेंगे सब, डाइवर्सिटी फैक्टर मिलेगा तुम्हें, ये, ये एक से ज्यादा मिलेगा आपको डाइवर्सिटी फैक्टर। टैरिफ की बात हो गई थी, चलो टैरिफ को तुम्हें इंपॉर्टेंट फिर से बता दूँ, ऐसे नॉर्मल से सवाल बताऊँ तुम्हें। देखो भाई, ना तो हमें कोई मीटर की जरूरत है, दो दो वर्ड बस, ना तो मीटर की जरूरत है, मैक्सिमम डिमांड देखो, बिल बनाना शुरू करो जी, ठीक है। यूनिट कितनी लगी है कोई मतलब नहीं, मैक्सिमम डिमांड के अकॉर्डिंग, किसी मीटर की जरूरत नहीं। स्ट्रेट लाइन एक सेमी फिक्स चार्जेस के अकॉर्डिंग है, ये नहीं फंसता पेपर में। पेपर में ज्यादातर ब्लॉक रेट टैरिफ है, तो आपको ये याद रखना है कि हमें मोटिवेट किया जा रहा है कि हमारे प्रोडक्ट को ज्यादा यूज करिए, हम सस्ता देंगे, सिंपल है। चलो फिर यहाँ पर आ जाओ, टू पॉट टैरिफ को हॉपकिंसन टैरिफ कहते हैं।
पावर फैक्टर को स्लाइडिंग टैरिफ कहते हैं। सीजनल क्या करेंगे कि पूरे एक ईयर में जो मैक्सिमम यूनिट्स जनरेट वो सॉरी कंज्यूम की गई है, उनके हिसाब से पूरा बिल बनाएँगे। इसके बाद में थ्री पार्ट टैरिफ कहाँ है? इंडस्ट्री के लिए है। इसे देखो स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन की कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी दोस्त आपके सामने। तो ट्रांसफार्मर में हाई और लो पर पर यूनिट में वही था जेड बेस टिक लगाने को आ सकता है न्यूमेरिकल भी आ सकता है। केवीबी का स्क्वायर अपॉन एमवीए अब न्यू वाला देखिए old into MVA new upon old KVB old square upon KVB new three phase field को सिमेट्रिकल के नाम से जाना जाता है। शॉर्ट सर्किट करंट निकाल सकते हैं शॉर्ट सर्किट एमवीए निकाल सकते हैं दोस्त। ए का मान ये हो गया अनसिमेट्रिकल फॉल्ट हमने ये लिखे हैं। यार आपसे बहुत कॉमन चीज़ें पूछेगा। अभी ये तो बिल्कुल याद होना चाहिए कि भाई अनसिमेट्रिकल फॉल्ट जैसे कई बार नाम कि निम्न में से अनसिमेट्रिकल फॉल्ट कौन सा नहीं है। ऐसा थ्री फ़ेज़ फॉल्ट हमारा अनसिमेट्रिकल नहीं सिमेट्रिकल है। तो सवाल में आती तो आपको बहुत सारी चीज़ें हैं, बस सवाल में ये देख लेना पूछा क्या गया है। इसके बाद देखो, ये बहुत ज़रूरी है, जनरेटर में बेटा ये पूछता है तो ये शर्त है तो इसमें एक्स नोट कम है, ट्रांसफार्मर ट्रांसमिशन लाइन के लिए ये ज़्यादा। इसके बाद स्विचिंग वाले पे इंपॉर्टेंट साइन है दोस्त, ये। देखो, अब ये तीन चीज़ें याद रखो, एक ये इसमें सभी सीक्वेंस कैसे है बेटा? सीरीज़ में, डबल लाइन टू ग्राउंड में, पैरेलल में। अगर लाइन टू लाइन की बात करें, पॉजिटिव निगेटिव सीरीज़ अपोजिशन में, हमने जैसे सर्किट ब्रेकर की पूरी कहानी पढ़ी कि भाई हाई रेजिस्टेंस लो एसी और डीसी में हम लोग इस्तेमाल करते हैं। फिर हमने पूरी कहानी पर बात की स्ट्राइक वोल्टेज ट्रिपल आरवी हमने कहा करंट चॉपिंग फिनोमिना भी अपना रहता है भाई, और जिसके कारण हम ईएचवी में क्या देखने को मिलता है, इसी के कारण आती है स्विचिंग वोल्टेज और ईएचवी लाइन में हमें करना होता है इंसुलेशन। रेजिस्टेंस स्विचिंग आ गया जी। ब्रेकिंग कैपेसिटी आरएमएस में, मेकिंग हमारी पीक में, फिर हमने अलग अलग सर्किट ब्रेकर देखा, हमने कहा जी एस एफ़ सिक्स बढ़िया है। कई बार फुल फॉर्म भी आ जाती है, कुछ रिले पर बात की, डिफरेंशियल रिले है, तो हमने कहा जी जनरेटर के लिए प्राइमरी है, यहाँ से बेटा ऑब्जेक्टिव फंसता है ट्रांसफार्मर से। फिर परसेंटेज डिफरेंशियल रिले परसेंटेज बाइस, हमने कहा देखो बाहरी फॉल्ट के लिए ऑपरेट ना करें, इसलिए हम लोगों ने रिस्ट्रेनिंग कॉइल भी लगा दिया। तो यहाँ ऑपरेटिंग फोर्स ये है और रिस्ट्रेनिंग फोर्स ये है। इसके बाद में डिस्टेंस रिले है, इंपिडेंस रिले बेटा बड़े कॉमन है ये, इंपिडेंस रिले मीडियम में इस्तेमाल करेंगे। Voltage resistance over current relay है, यहाँ रिएक्टेंस रिले है, अर्थ फॉल्ट रिले और शॉर्ट सर्किट शॉर्ट ट्रांसमिशन के लिए जरूरी है, मोह और एडमिटेंस लॉन्ग के लिए है, पावर स्विंग जहाँ पर है वहाँ के लिए। देखो अब कुछ चीजें और है बेटा, Transmission and distribution. Triple line to ground मतलब थ्री फ़ेज़ फॉल्ट है दोस्त। हाँ पीडीएफ को खा जाओ बेटा, पीडीएफ से कुछ ना नौकरी मिल रही। पीडीएफ को ट्रिपल लाइन टू ग्राउंड बेटा थ्री फ़ेज़ फॉल्ट है, वो सिमेट्रिकल है। यही तो थ्री फ़ेज़ फॉल्ट है। देखो जी, ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी बड़ा एक पार्ट है पावर सिस्टम का, लेकिन ये भी ज़रूर है कि सवालों का वेटेज भी अच्छा आता है। जैसे हम छोटे छोटे सेक्शन है इसमें, जब हम रिवाइज कर रहे हैं तो ये है कि रिवीजन हो जाए और कुछ बचे ना। नोट्स लाए हो सब लोग? लाए भाई? चलो नहीं लाए तो तब भी चल जाएगा भाई। देखो जी, एक लिखते हैं हम लोग शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन, बेटा एक लिखते हैं मध्यम यानी कि मीडियम ट्रांसमिशन लाइन, और बेटा एक लिखते हैं हम लोग लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन।
प्यारे बच्चों, जब हम शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन की बात करेंगे तो बेटा ये 80 किलोमीटर तक हो जाता है, है जी। और कहाँ तक रखते हैं? 20 केवी तक। फिर जैसे हमने ये वन कहीं कहीं पर इसको 180 भी लिख दिया तो परेशान होने की जरूरत नहीं, कभी 180 और 160 नहीं देगा। वैसे भी ये डाटा बुक्स में कई बार थोड़ा थोड़ा वेरिएशन मिल जाएगा। हो सकता है नेक्स्ट टाइम मैं भी पढ़ा रहा हूँ तो मैं 170 लिख दूँ, तो 160 की रेंज में होता है ये। और जो ये वैल्यू है ये हमारे 20 से लेकर 100 केवी तक, फिर 160 से अबाव, और बेटा यहाँ 100 केवी से ज्यादा। एक ये बेटा ये जो हमने लिखा है प्यारे बच्चों, ये हमने पावर फ्रीक्वेंसी पर लिखा है, लाइक ए 50 हर्ट्ज है जी। याद रखिए यदि एफ इंटू एल ये हमें 4000 से कम दिया गया, फिर एफ इंटू एल बेटा 4000 से ज्यादा और 10 से कम, ओके जी। एफ इंटू एल 10000 से ज्यादा, ये है शॉर्ट, ये है दोस्त मीडियम और ये है लॉन्ग। बेटा यहाँ से एक सवाल बहुत ज्यादा और रिपीट होता है। देखो आपको मीडियम का एनालिसिस या लॉन्ग का एनालिसिस से उतना फायदा नहीं है अगर एग्जाम की दृष्टि से हम बात करें। प्यारे बच्चों शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन लेते हैं, इसमें हम कैपेसिटेंस को, इसमें कैपेसिटेंस का वैल्यू जीरो नहीं होता। देखो शब्द को देखिए, कैपेसिटेंस जो होता है वो वेरी लो होता है, इसलिए आप उसे नेग्लेक्ट करते हैं। आर और एल सीरीज एलिमेंट है, जेसी बेटा ये पैरेलल है, यानी कि जो इंपिडेंस है ठीक है जी। अब देखो बेटा याद रखिएगा, इसमें जो ट्रांसमिशन पैरामीटर है, जैसे ट्रांसमिशन पैरामीटर हमारे ए बी सी और डी है बेटा, ये होते हैं यूनिटलेस, इनकी कोई इकाई नहीं होती, इसकी ओम होती है बेटा, इसकी मो होती है, पेपर में आते भी है। जब हम लोग सिमेट्रिकल के लिए बात करेंगे तो प्यारे बच्चों A D minus B C, sorry A बराबर में डी, और अगर हम रेसिप्रोकल की बात करें तो A D minus B C बराबर वन। आपसे हम यही कहेंगे कि पढ़ लेना, कई बार ये minus A D plus B C बराबर माइनस वन भी देता है। तो अपनी एक्यूरेसी को अच्छा रखना है, पेपर में ध्यान से पढ़कर जवाब देना है। देखो जी, जब हम टी पैरामीटर बेटा शॉर्ट के लिए लिखते हैं तो शॉर्ट के लिए रियली में बहुत जरूरी है, और ये होता है वन जेड जीरो वन। ये दोस्त ए है, ये बी है, ये सी और ये डी। देखो हमने कई बार आपको ये करेक्ट कराने का प्रयास किया है पेपर में सवालों को घुमाकर। जैसे बेटा पेपर में आपको कहा कि शॉर्ट के लिए ए डी सी बी का मान लिखिए, बच्चे ने रट्टा मार रखा क्या, वन जेड जीरो वन, गलत है, ये तो मैट्रिक्स फॉर्म में था, इसने लिखा है वन डी तो एक ए डी लिखा है वन वन जीरो जेड। तो ये जरूर देख लेना कि आपको सवाल किस सीक्वेंस में पूछा गया। ओके जी, कहानी वही है। अब देखो यहाँ वोल्टेज रेगुलेशन और एफिशिएंसी मैंने इसलिए नहीं लिखवाई है यार, जहाँ से हम पावर को भेजेंगे वो सेंडिंग एंड है और जहाँ से हम प्राप्त करेंगे वो रिसीविंग एंड है। तो एफिशिएंसी और ये ट्रांसफार्मर मशीन में हम कई बार सीख चुके हैं भाई यार, आउटपुट पावर अपॉन इनपुट, तो receiving power upon sending power. Voltage regulation वही चीज है कि sending end voltage minus receiving upon receiving, तो वहाँ तो हमें ऊर्जा खर्च करनी ही नहीं। अरे वही जो no minus full upon full, तो वही चीज यहाँ है। तो शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन का ये, ये वाला हिस्सा जरूरी होता है। देखो मीडियम जब आप पढ़ते हो, मीडियम के अलग-अलग रूप है, मीडियम ट्रांसमिशन लाइन। अब मीडियम का एनालिसिस तुम्हारे पेपर में नहीं आता, इन दोनों के लिए शॉर्ट और मीडियम के लिए बेटा आप लगाते हो शॉर्ट और मीडियम के लिए लंप्ड पैरामीटर, ठीक है भाई। बेटा एक है यहाँ पर end condenser method. End condenser method का कोई ये मतलब नहीं दोस्त, सिर्फ ये लोड पर हम लोग एक कैपेसिटर लगा देते हैं, एंड कंडेंसर मेथड। फिर दूसरा एक होता है सोर्स कंडेंसर। यहाँ हम लोग जो सेंडिंग एंड है बेटा, सोर्स कंडेंसर मेथड पर सेंडिंग एंड पर एक कैपेसिटर लगा देते हैं। एक है बेटा यहाँ नॉमिनल पाई, इसकी शेप क्या दिखेगी ऐसे, तो बेटा इसे याद रखना कि आधा कैपेसिटर सेंडिंग पे और आधा रिसीविंग पर। एक बनता है हमारा नॉमिनल टी, इनका एनालिसिस नहीं है। अगर इनके एनालिसिस पे न्यूमेरिकल पूछ भी रहा है तब भी मत करो, क्यों यहाँ पर आपको थोड़ा समय लगेगा, मतलब दो मिनट तीन मिनट उतना टाइम देना पड़ेगा। तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आ भी गया, पहली चीज तो नहीं आता, अगर आया भी तो आप थर्ड राउंड में अगर समय बचा तो तब बनाकर जो आपका डिटेल मेथड है उससे जाएँगे। देखो प्यारे बच्चों, एक है हमारे पास में long transmission line. Long transmission line के लिए डिस्ट्रीब्यूटेड, डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर को हम यूज करते हैं, ठीक है जी। इन दोनों के लिए लम्प्ड पैरामीटर, रेजोरियस मेथड इसका एनालिसिस के लिए काम आता है। भूल जाओ दोस्त कि तुम लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन का एनालिसिस करोगे। सिर्फ लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन का क्या था कि डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर रेजोरियस मेथड का हम इस्तेमाल करते हैं। अब सीधे चलते हैं हम लोग। देखिए सर्ज इंपीडेंस अंडर रूट में जेड बाई वाई लिखते हो, फिर आप सॉल्व करते हो इसे। खैर लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन की मैं बात कर रहा हूं, एल बाई सी मिलता है। हम लिखते हैं not depend upon length, not depend upon length. अब पेपर में आता है तो है, आता है, अब क्या करें, इसे बदल ही नहीं सकते।
सर्ज इंपीडेंस आपको एल देगा और सी देगा, आपको सर्ज इंपीडेंस पूछा जाएगा। कई बार बेटा इस तरह का सवाल है कि 50 किलोमीटर के लिए सर्ज इंपीडेंस 200 है तो 1000 किलोमीटर लाइन के लिए बताओ, ये चेंज ही नहीं होता। फिर जब हम लोग ओवरहेड के लिए लिखते हैं, ये रेंज है दोस्त 400, 400 से कई जगह 600 है ना, 400 से 600 की एक रेंज है। अंडरग्राउंड के लिए हाँ अरे कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन ना लो, 40 को याद रख लो। ट्रांसफार्मर की ज्यादा है तो ट्रांसफार्मर का 1000 याद हो गया दोस्त। अब इन्हीं पर आधारित तो बेटा सर्ज इंपीडेंस लोडिंग है, है जी, तो V S V R by surge impedance, कई बार देखो V S V R by B भी लिखा जाता है, बी का मतलब ओम, सर्ज इंपीडेंस। कई बार आप सीधे फॉर्मूला लगाओगे V square upon Z S, ये ज्यादा खास है। सर्ज इंपीडेंस लोडिंग कई बार इसी को C I L, characteristics impedance loading. हम तो फाइनल अब, अब हम इस समय ये बात करेंगे ही नहीं यार कि दोस्त, क्योंकि रिवीजन का फायदा उसी को है जिसने पहले पढ़ लिया। तो अब हम ये बात करेंगे इन्हीं की सर्ज क्या कैरेक्टरिस्टिक्स। आपका मतलब ये जब भी आपको बेटा सवाल मिलेगा आपको इसे हिट करना है सीधे यहाँ। प्यारे बच्चों हम फेरेंटी इफेक्ट पढ़ते हैं, पढ़ते हैं ना दोस्त। फेरेंटी इफेक्ट हमें अब यार शॉर्ट में तो देखने को मिलेगा नहीं, क्यों कैपेसिटर नहीं है बेटा, तो हमें मीडियम या लॉन्ग में, और ज्यादातर लॉन्ग में देखने को, मीडियम में भी होता है, कैपेसिटर तो है ना दोस्त यहाँ भी, तो किसमें देखने को मिलेगा हमें? मीडियम एंड लॉन्ग में। क्या लिखते हो जब V R greater than V S हो जाए, किसके कारण होता है यार ये? नो लोड या लाइटली लोड पे होता है, कैपेसिटिव, कैपेसिटिव करंट के कारण होता है, कैपेसिटिव करंट, या बेटा इसको लिख ले लीडिंग के कारण। तो दोस्त हम छोटी सी ये जिक्र कर रहे थे, पूरा परफॉर्मेंस ऑफ ट्रांसमिशन लाइन की जो क्रीम है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से, ये आपके बोर्ड पर है, चाहे आप ऑब्जेक्टिव समझे या थ्योरी समझे, सब आपके बोर्ड पर है। हाँ जी, नहीं ये भी का आपको ये नहीं है जरूरत इसमें
वो ससेप्टेंस है।
है यार, कमाल कर रहे हो। बी की यूनिट क्या है?
वो नहीं सर
अरे तो वो बी वही तो है, जेड एस इंपीडेंस ओम है, तो ये भी कुछ और थोड़ा ही ना है, बी वही तो है, पैरामीटर है वो बी, ये बी
वाला जो पैरामीटर होता है सर
भाई आप मोह लिख लो, ये पैरामीटर नहीं होता, जो आप मोह कह रहे हो ना, बी ससेप्टेंस दोष, वो पैरामीटर नहीं है, वो एक क्वांटिटी को दर्शाता है ससेप्टेंस को। ये A B C D parameter है। तभी तो एक लड़के से पूछा गया था कि पैरामीटर आप लोगों के एक एग्ज़ाम भी कराया था मैंने, ऑनलाइन में भी दिया था मैंने बच्चों को अटेम्प्ट करने को, बल्कि यूट्यूब पे सॉल्व भी करवाया था ढाई सौ सवाल। सवाल ये पूछा गया कि पैरामीटर सी का यूनिट क्या है, और आप में से एक बच्चा फ़ोटो भी खींच के भेज रहा था जी फैरड है, है ना? तो फैरड थोड़ा ना, ये पैरामीटर लिख रहा है जब, तो ए बी सी डी ये चार पैरामीटर है, सी के यूनिट मो है, ये कैपेसिटेंस नहीं है। देखो जी, अंडरग्राउंड केबल बनाते हैं दोस्त, है जी। आज देखो देखो दो मिनट, एक मिनट के अंदर ये कर दिया जी हमने तैयार। यह है कोर, इंसुलेशन, मेटालिक शीट। एक सवाल पक्का है अंडरग्राउंड केबल से, दो भी आ सकते हैं दोस्त। बेडिंग, इसन, आर्मरिंग, स्टील टेप या स्टील वायर है, सर्विस, वही पीवीसी या इसेन या जूट, यही तो है। इंसुलेशन किसके आधार पर है? वोल्टेज के आधार पर है। इसका काम क्या है बोलो?
मॉइस्चर से प्रोटेक्शन।
मॉइस्चर से सुरक्षा देना। इसका काम क्या है? दोनों के बीच में कोरिजन को रोकना। इसका काम क्या है?
मैकेनिकल मैकेनिकल इंजरी से बचाएगा।
मैकेनिकल स्ट्रेंथ लिख देते हैं, चलो। मैकेनिकल स्ट्रेंथ और ये फाइनल टच है। यही तो बनाते हो। कई बार ये लेयर पूछ लेता है, ये ज़रूरी है। ये याद होनी चाहिए चीज़ें। ये याद होना चाहिए। जैसे एक बच्चा भी सवाल कर रहा था, मैंने इसलिए नहीं कराया उसे, क्योंकि जब मैंने डिटेल में पढ़ाया था उस समय करा दिया था। लेकिन यहाँ ज़रूरी नहीं है और आपके पेपर में सर सब्जेक्ट वाइज नहीं पढ़ाते हैं। अरे आप तो नहीं ही आए नमूने। हाँ अस्सी से अगर दो सौ आएगा बेटा तो सही है। कहीं से ये ढूंढ ही लेते हैं हमें इधर उधर से। देखो बेटा, ये दिमाग में रखो, जैसे वो पूछ रहा था प्रोपेगेशन, कुछ प्रोपेगेशन कांस्टेंट, ये हम वो ब्रश लगवा रहे हैं जो पेपर के लिए हमें लग रहा है कि ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है, 200 सवाल में फंस सकता है, हम वो लगवा रहे हैं जहाँ से हमें ये मैक्सिमम चांस लग रहा है। अदरवाइज़ तो फिर तो बहुत सारी चीजें फिर इनके मैं फेजर डायग्राम नहीं बनवाता सबके, वही तो दस दिन लगता है इसे कराने में ही। भाई पेपर के लिए जरूरी है आर बोलो rho upon two pi L log E. देखो ये क्या बीमारी थी, ये कंडक्टर था, ये मेटालिक शीट थी, ये डी बाई टू ले लिया, अरे वाह बेटा, और ये मेटालिक शीट। अब जरूरी क्या है पेपर के लिए, क्योंकि ये बहुत रिपीटेड है, जो इंसुलेशन रेजिस्टेंस है, ये जो आर हम ले रहे हैं ना बेटा, ये इंसुलेशन का है ना कि वायर का, ये इंसुलेशन रेजिस्टेंस है दोस्त। ये बच्चे गलत कर रहे हैं, आप लोग नहीं करेंगे। कंडक्टर का रेजिस्टेंस अलग होता है और बेटा इंसुलेशन रेजिस्टेंस अलग होता है दोस्त, तो आप लोग गलती नहीं करेंगे, ये जरूरी है, ये इंपॉर्टेंट है। फिर दूसरी चीज पर चलते हैं। देखो जी, पूरा का पूरा एनालिसिस यहाँ से हो जाएगा।
ये हमने बना दिया बाबू स्मॉल डी बाई टू और बेटा ये बना दिया कैपिटल डी बाई टू। है जी? हमें कैपेसिटेंस, अभी सिंगल कोर ही तो बनाई है। देखो जी, कैपेसिटेंस सी बराबर में, बोलना जरा, two pi epsilon naught epsilon R बस log E capital D upon small D. ये रहा जी कैपेसिटेंस का फॉर्मूला। अगर देखो ये पर यूनिट लंबाई के लिए है दोस्त, कैपेसिटेंस भी लंबाई के समानुपाती है। भाई एक मीटर के लिए तो सौ के लिए मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, याद रहना चाहिए। इंसुलेशन रेजिस्टेंस इनवर्सली प्रोपोर्शनल, पक्की बात। फिर देखो जो जी मैक्सिमम है, G maximum two V upon small D, small D conductor का डाया है, log E capital D upon small D. इसके बाद बेटा G minimum, G minimum two V capital D log E capital D upon small D. याद है दोस्त? तो भैया एक काम करो, G max by G minimum capital D upon small D. Optimal conductor size को, ऑप्टिमल जो साइज है कंडक्टर का सबसे बेस्ट साइज है, शर्त है log E capital D upon small D बराबर वन, या फिर capital D upon small D बराबर ई, या ई का मान दो दशमलव सात एक आठ है। बताओ होता है कि नहीं? इसी के लिए दोस्त हमने जी मैक्सिमम जो लिखा है ना, टू we by D लिखा है। किसके लिए जी? ऑप्टिमल कंडक्टर साइज के लिए। अरे log E D by D तो वन कर दिया, तो ये याद होना चाहिए। ये बड़े खास फॉर्मूला है। अरे बताओ मैक्सिमम कहाँ मिला? यहाँ सरफेस पर। और मेटालिक सीट पे क्या मिला? मिनिमम है। देखो हम ग्रेडिंग करते हैं, अब पेपर में भूल जाओ बेटा, ये हमारी जिम्मेदारी की ग्रेडिंग पर कोई सवाल आए। ग्रेडिंग में सिर्फ क्या है दोस्त कि इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेस को इक्वलाइज्ड करने के लिए हम ग्रेडिंग कर रहे हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेस ये जी मैक्स जी मिनिमम, जितना बराबर होगा कंडक्टर उच्च वोल्टेज लेवल के लिए ऑपरेट कर सकता है। तो देखो जी, इसमें दो प्रकार की ग्रेडिंग आप यूज़ करते हो। एक होती है भैया कैपेसिटेंस। कैपेसिटेंस ग्रेडिंग में आप अलग अलग मटेरियल की लेयर लगाते हो, epsilon R one, epsilon R two, epsilon R three, अलग अलग पदार्थ की लेयर, अलग अलग रिलेटिव परमिटिविटी के लेयर बनाते हो किसमें, कैपेसिटेंस में। और दोस्त एक होती है इंटरशीट। इंटरशीट में समान मटेरियल की अलग अलग लेयर, तो ग्रेडिंग करने से वोल्टेज ऑपरेटिंग जो वोल्टेज लेवल है ना वो बढ़ जाता है। ये ग्रेडिंग करने की कहानी है, याद रहेगी चीजें। चलो जी, फिर देखो इसी में आपको याद होना चाहिए दोस्त, जो हमारे पास में अंडरग्राउंड केबल है भाई, यहाँ तो हम डायलेक्ट्रिक ही भर के रखते हैं ना, है जी, यहाँ तो कुछ और रखेंगे नहीं, हम डायलेक्ट्रिक रखेंगे। डायलेक्ट्रिक लॉस, ये याद रखिएगा कि डायलेक्ट्रिक लॉस जो आप लिखते हैं ओमेगा सी वी स्क्वायर और टेन डेल, टेन डेल आपको बता रखा है टेंजेंट एंगल है। ये डिसिपेशन डायलेक्ट्रिक लॉस होता है जी, ये किसमें होगा भाई, डायलेक्ट्रिक यानी कि इसमें। अब अगर बेटा याद करो अपनी पढ़ी हुई चीजें, जितने बच्चे ऑनलाइन भी है अपने नोट्स को ओपन करके देखना, ये हमने डायरेक्टली स्ट्रेट फॉरवर्ड चीजें लिख रखी है। जब हम थ्री कोर केबल के लिए कैपेसिटेंस का कैलकुलेशन कर रहे थे, यही लिखेंगे देखो, हम थ्री कोर केबल के लिए कैपेसिटेंस का एनालिसिस कर रहे थे, तो सी ए एन बराबर में हमने C E plus three C C लिया है कि नहीं लिया। सी ई का मतलब है कोर टू अर्थ और सी सी का मतलब है core to core, conductor to conductor. अब देखो आप बताना सही से, जब हमने पहले केस में ये कहा कि हमने तीनों को एक साथ बंच कर दिया, तो आप खुद बताना कि क्या हमने ये कहा कि C1 बराबर में, जब हमने कहा तीनों को एक साथ हमने बंच कर दिया, थ्री सी ई, सी सी तो गायब हो जाता है जब तीनों को बंच कर दिया। फिर याद करना दोस्त कि जब हमने कहा कि दो को एक साथ बंच कर दिया, तो हमने कहा सी ई प्लस में टू सी सी, एक थर्ड लिया हमने जब एक को फ्री हमने छोड़ दिया है जी, एक को हमने मेटालिक शीट के पास में और दो के बीच में जब हमने नापा तो थ्री ये C three one by two C A N. बेटा तीन चीजें हमने देखी है। दो तरह की टेस्टिंग हम लोग करके आए दोस्त इस पे कि हमें ये, ये पता चले कि फॉल्ट कितनी दूरी पर हुआ है।
है ना? मरी लूप टेस्ट और वर्ले लूप टेस्ट। मरी और वर्ले लूप टेस्ट। अगर न्यूमेरिकल मरी लूप टेस्ट पर आता है तो दोस्त न्यूमेरिकल को 30 सेकंड से ज़्यादा का समय नहीं देना। दूरी d बराबर Q upon P plus Q into two L. ये जो Q है ना, Q उस तरफ़ का रेजिस्टेंस है जिस वायर में फॉल्ट हुआ है, फॉल्टी वायर, फॉल्ट वाले, और जो P है जिस तरफ़ सब सही है, नॉर्मल है। जो L है ना, ये लाइन की लंबाई है, लाइन की लंबाई, ये लाइन की लंबाई है। आपको डायरेक्टली देगा कि जिस वायर में फॉल्ट हुआ है इस तरफ़ प्रतिरोध 40 है, जो वायर साउंड केबल का मतलब सही तार है उस तरफ़ 40 है, और लंबाई हमारी 100 दे दी, 200 दे दी, कुछ भी दे दिया, इतने किलोमीटर है या मीटर है, तो ये बताइए कि टेस्टिंग एंड से कितनी दूरी पर फॉल्ट हुआ है। तो D बराबर Q upon P plus Q into two L, directly value देगा और आपको लगाकर बताना पड़ेगा। आपके बोर्ड पर इंपॉर्टेंट चीजें मेंशन है, पढ़ो अंडरग्राउंड केबल की। ए, पढ़ाई इधर पूरे को रिवाइज करो। ये 20 पेज का मसाला हमारा बेटा, ये सभी के लिए है। महाट्रांसको का तो नाम ही मत लो यार।
हाँ मैं बता दूँ, केबल देखो। हाँ जी, मेरी बात सुन लो, केबल को कैसे रखा जाता है। एक डायरेक्ट लिंक सिस्टम होता है जिसे हम लो के लिए इस्तेमाल करते हैं, एक हमारा जिसमें हम लोग अगर लो वोल्टेज या मीडियम की बात करें तो पॉइंट नाइन मीटर गहरा, सुन लो मेरी बात, पॉइंट नाइन मीटर गहरा गड्ढा खोदते हैं, है जी। तो ये नॉर्मल आपसे पूछता है कि अंडरग्राउंड केबल के लिए लो मीडियम लाइन के लिए कितना गहरा गड्ढा खोदेंगे, तो आप कहना पॉइंट नाइन मीटर गहरा। और अगर उच्च की बात करेगा तो दोस्त हम लोग बोलो डेढ़ मीटर। फिर नेक्स्ट ये भी लिखो इसमें, देखो ये इंपॉर्टेंट ही तो बता रहा हूं आपको सब, जितनी ये न्यूमेरिकल पोर्शन था ये हो गया। देखो आप लोग एक नापते हो दोस्त बेल्टेड केबल, है ना, ये मैंने अभी भी दो चार दिन पहले मैंने, अ, दो चार दिन दस बारह दिन हो गए रेडी फॉर सिलेक्शन सीरीज में करवाए थे। बेल्टेड केबल हमारा ग्यारह केवी तक इस्तेमाल किया जाता है, याद रहेगा। उसके बाद स्क्रीन्ड केबल हम लोगों का ये मानो कि थर्टी थ्री केवी तक हम लोग इस्तेमाल कर लेते हैं। इससे ज्यादा के लिए फिर जो बढ़िया है वो प्रेशर केबल है, याद रहेगा दोस्त, वो हमारा है प्रेशर केबल। हाँ, तो प्रेशर केबल के ही दो टाइप है, प्रेशर केबल के ही वो टाइप है हमारे। गैस तो सबसे बढ़िया एस एफ सिक्स वाली है, नाइट्रोजन। एस एफ सिक्स तो बाहर, मतलब एस एफ सिक्स ने तो अपना धमाल मचा रखा, जहां मर्जी इस्तेमाल करो। ये, ये अलग से क्लासिफिकेशन था। फिर देखो आपने ये भी पढ़ा होगा इसमें कि जब हम लोग H type cable S L पढ़ते थे ना, स्क्रीन्ड जब हम बेल्टेड पढ़ रहे थे तो एक ही मेटालिक शीट थी, पढ़े हमने। फिर जब हम लोग बेल्टेड की तरफ गए, वो सॉरी स्क्रीन्ड की तरफ गए, तो हमने एच और एस एल दो पढ़े थे। आपको बताया थे एक में अलग-अलग metallic sheet H, metallic sheet ही अलग-अलग थी, बड़ा सेफ ये था। तो ये याद रखना ग्यारह तक, तैंतीस तक और तैंतीस से ज्यादा के लिए ये याद रखना है, बहुत खास चीज है और जरूरी है। <clears throat> बाकी न्यूमेरिकल पोर्शन के लिए ये चीजें जो रखी है, आप कमेंट नहीं देख रहे हो, बताओ क्या करूं कमेंट देख के। ऐप पर कंप्यूटर नहीं है तो तब से क्या कराया आपने, हैं?
अरे नहीं, महाट्रांसको का मेरा ये कह रहा हूँ कि 2020 से इसने बच्चों को भी और टीचरों को भी बड़ा गुमराह कर रखा है, इसलिए बोल रहा हूँ। कई बार ये कि हम इस तारीख को पेपर लेंगे, लेता है नहीं, इसलिए बोल रहा हूँ कि नाम ही मत लो, ये एग्जाम तो बहुत बेकार है, बाकी कुछ नहीं दोस्त। ठीक है भाई, नेक्स्ट लिखो आप। देखो electrical design of transmission line, अभी तुम्हें डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी करवाएँगे, ये हमारा सिर्फ फॉर्मूला से काम बन जाएगा इसमें। Electrical design of transmission line, भाई आरएलसी सब जगह होता ही है, तो जब हम लोग आर बराबर बात करेंगे तो रो एल अपॉन ए, तो ऐसा तो मुझे नहीं लगता कोई ऐसा हो जिसे भी याद ना हो। देखो जी, फिर हम लोग बात करते हैं single phase two wire line के लिए कैपेसिटेंस और इंडक्टेंस का। देखो हमें पता है इंडक्टेंस बराबर में flux linkage upon I, weber turn per ampere, L बराबर N phi by I, weber turn per ampere. देखो जब हमने सिंगल फेज टू वायर के लिए लिखा, बेटा ये रेडियस हो गई है जी, और ये बीच की दूरी हो गई, तो एल बराबर में टू इंटू टेन की power minus seven one by four log E D by R, ये रहता है हमारा इंडक्टेंस हेनरी पर मीटर। याद रखना एल जो होता है वो भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल होता है। ओके जी, इसी को हमने सॉल्व करके लिखा। ये जो फॉर्मूला है ये सॉलिड के लिए वैलिड होता है। अगर होलो लिखते तो टू इंटू टेन की power minus seven log E D by R, ये हो जाता होलो के लिए। अब याद रखना, देखो सिंगल फेज टू वायर है तो डीएम का मतलब है म्यूचुअल जीएमडी और डीएस का मतलब है सेल्फ जीएमआर। तो फॉर्मूला इन टर्म्स में होता है टू इंटू टेन की power minus seven log E DM by DS.
ठीक है दोस्त, अगर बेटा हमें ये दिया जाए डीएम का value single phase two wire के लिए क्या, ये सबसे खास यही है कॉम्बिनेशन डी, और अगर सॉलिड कंडक्टर है, होलो होगा तो ये तो वैलिड हो गया, अगर सॉलिड कंडक्टर है ठोस तो दशमलव seven seven eight eight R, ये होता है रेडियस, आर का मतलब है यहाँ रेडियस, याद है फॉर्मूला? देखो इसी से रिलेट करते हैं दोस्त बंडल कंडक्टर। चलो अभी कैपेसिटर भी पढ़ा दो तब चलेंगे। जब बेटा हम लोग थ्री फेज की बात किया करते हैं, ये तो सिंगल था, अब चलते हैं हम थ्री फेज वायर के लिए या थ्री फेज लाइन के लिए। बेटा याद ये रखना है, इसमें भी हमें दो अलग-अलग कॉम्बिनेशन देखने को मिलते हैं। अभी आपको क्रेडल केज जो गार्डिंग है अभी बताऊँगा आपको, स्टे वायर कई बार पूछता है, ये मिसलेनियस चीजें हैं इसमें हमारी। तो थ्री फेज जब हम ट्रांसमिशन लाइन की बात करेंगे तो एक कॉम्बिनेशन ये है जब ट्रांसमिशन लाइन के जो कंडक्टर है वो बराबर दूरी पर है, ये भी डी है, डी हो गया जी, ठीक है भाई बच्चों। बराबर दूरी पर होने का मतलब सिमेट्रिकल है। यहाँ अगर मैं पर फेज पे यानी एक फेज में इंडक्टेंस नापूँगा तो मेरे कोई फॉर्मूले में अंतर नहीं है। लॉग ई वही D S, D M by D S, यही करना है मुझे कि डी एम का मान यहाँ पर डी है और डी एस का मान यहाँ दशमलव seven seven eight eight R है। यहाँ कोई फॉर्मूले में कोई चेंजेस नहीं क्योंकि सिमेट्रिकल स्पेसिंग। लेकिन अगर अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग होती है तो अनसिमेट्रिकल का मतलब ये हो जाता है, यहाँ फंस जाते हैं दोस्त हम लोग, अनसिमेट्रिकल में फंस ही जाते हैं कि अलग-अलग वायर में, ये बड़े डिटेल में बता रखे तुम्हें, अलग-अलग वायर में इंडक्टेंस अलग-अलग, वोल्टेज ड्रॉप अलग-अलग आएगा, तो सेंडिंग एंड पर बैलेंस भेजने के बावजूद भी रिसीविंग एंड पर बैलेंस नहीं मिलती। तो अनसिमेट्रिकल के लिए फिर एक शब्द आता है दोस्त, यस, ट्रांसपोजिशन आता है ना, तब आता है ट्रांसपोजिशन। ठीक है जी। अब देखो दिमाग में रखना कि सर ट्रांसपोजिशन आगे क्यों कर रहे हैं, तो पहली चीज तो यह है कि आप बैलेंस कर रहे हैं वोल्टेज को, है जी? अब बैलेंस कर रहे हैं। ट्रांसपोजिशन में हम ये कहते हैं कि भैया इन कंडक्टर की पोजीशन को बदलते रहेंगे जी। यही तो करेंगे ट्रांसपोजिशन में। ट्रांसपोजिशन करने से जो रिएक्टेंस है वो इक्वलाइज्ड होगा, बराबर होगा। तो हमें हर एक वायर में कहीं ना कहीं बराबर की वोल्टेज ड्रॉप दिखेगी, ताकि हमें लगभग बैलेंस वोल्टेज प्राप्त हो सके। दोस्त याद रखना कि ये नियर बाई कम्युनिकेशन लाइन में इंटरफेरेंस भी कम कर देता है। ठीक है ना? वेरी गुड अब जब हम लोग ये इंडक्टेंस की कहानी करें तो बेटा यहीं से हमें जोड़, देखो ट्रांसपोजिशन करने से कैपेसिटेंस भी इक्वलाइज्ड होता है। सिर्फ़ इंडक्टेंस नहीं, कैपेसिटेंस भी दूरी पर, जो बीच की दूरी होगी ना, उस पर डिपेंड करेगा। अभी देखिए फॉर्मूला में, अगर हम कैपेसिटेंस की बात करें तो बेटा हम रखते हैं पहले इन दो वायर के बीच में। हमने कहा जी सी ए बी, ये बेटा ए है, ये बी है, तो सी ए बी बराबर pi epsilon naught log E D by R, D इनके बीच की दूरी है। ये हमारा दो वायर के बीच में बना। यदि हम अब बीच में न्यूट्रल भी लगा दें, किसी एक वायर और न्यूट्रल के बीच की बात करें तो two pi epsilon naught log E D by R farad per metre. ये फैरड पर मीटर, बाकी कुछ नहीं, इसका तात्पर्य है कि भाई एक मीटर दूरी के लिए हमने ये लिखा है। तो प्यारे बच्चों सी का जो मान है वो भी एल के समानुपाती ही होता है। बस इंसुलेशन रेजिस्टेंस का जो मान है वो हमारा इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लेंथ है, अदरवाइज़ आर एल सी का मान प्रोपोर्शनल टू लंबाई है। ठीक है जी, तो ये हो गया कैपेसिटेंस। हमने अगर कैपेसिटेंस को भी डीएम और डीएस के फॉर्म में लिखना है तो सी ये हमें मिलेगा जी, जैसे ही मिल गया पाई एप्सिलॉन नॉट, तो log E dm by ds. कुल मिलाकर देखें तो L proportional to log E dm by ds और C inversely proportional to log E dm by ds। बेटा याद ये रखना प्यारे बच्चों, याद ये रखना, ये लॉग ई में है। अगर लॉग में किसी का मान डबल कर दें तो बेटा रिजल्ट हमें डबल नहीं मिलता, बढ़ावा मिलेगा लेकिन डबल नहीं मिलेगा। आप लॉग ई टू का मान देख लो निकाल के, तो सवाल मेरा ये, प्लीज़ ध्यान से पढ़िएगा ऐसे। मैं अगर ये कहूँ कि कंडक्टर्स के बीच की दूरी को डबल कर दूँ, बीच की दूरी डबल करने का मतलब है डीएम का डबल करना। तो डीएम का वैल्यू को यदि हम डबल कर दें तो क्या एल का वैल्यू डबल हो जाएगा? नहीं, हम कहेंगे जो डबल नहीं होता। लॉग ई टू का वैल्यू टू नहीं होता या दो गुना नहीं है। आप कहेंगे जी देखो बढ़ेगा ज़रूर, लेकिन डबल नहीं होगा। तो बीच की दूरी को डबल करने से बेटा यहाँ बार बार सवाल बहुत खास बन जाता है <coughs> कि यदि हम डीएम को डबल कर दें बीच की दूरी को, तो एल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो आप कहेंगे एल बढ़ेगा सर, लेकिन डबल नहीं होगा। डबल करने के लिए लॉग ई में ये टू की पावर टू करना पड़ेगा, है ना? टू की पावर टू करना पड़ेगा, ना कि डबल करना है। अब देखो, हमने ये लिखा तो एक शब्द पढ़ते हैं दोस्त हम लोग, बंडल कंडक्टर। ध्यान से सुनिएगा, बड़ी मज़ेदार टॉपिक है। पहली चीज़ तो ट्रांसमिशन लाइन में जो पावर ट्रांसफ़र होती है ना, वी ई एफ़ बाई ये एक्स एक्स है, वही साइन डेल, तो मैक्सिमम जो पावर है ये है, और यही हमारे लिए एक स्टेबिलिटी लिमिट भी है, यही दर्शाती है स्टडी स्टेट स्टेबिलिटी लिमिट को भी दोस्त। अगर P ज़्यादा होगा तो स्टेडी स्टेट स्टेबिलिटी अच्छी होती है। अब मेरे शब्द को ध्यान से सुनना, हमने बंडल कंडक्टर की एक छोटी सी, जिस दिन मैं इधर रुड़की की साइड में गया तो मैंने फ़ोटो भी, वीडियो भी बना के भेजी थी कि ये बंडल कंडक्टर है। बंडल कंडक्टर का मतलब है कि जब पावर बहुत ज़्यादा हो और एक वायर से फ्लो करवाना या भेजना पॉसिबल नहीं है, तो हम एक ही फ़ेज़ में एक से ज़्यादा कंडक्टर का यूज़ कर लेते हैं। भाई अगर थोड़ी ज़्यादा है तो दो, और ज़्यादा है तीन, और ज़्यादा है तो चार। स्पेसर्स बनाते हैं एल्यूमिनियम वाले ना, तो स्पेसर्स की मदद से चार कंडक्टर, पाँच, छह अपनी ज़रूरत के हिसाब से एक फ़ेज़ में इस्तेमाल करते हैं। ये था हमारा बंडल कंडक्टर। तो बंडल कंडक्टर से टोटल जो डीएस का मान है, जिसे आप सेल्फ जीएमआर कह रहे हैं ना, वो बढ़ जाता है। तो बंडल कंडक्टर, अब देखना इसका चमत्कार देखो, बंडल कंडक्टर के कम से कम दस फ़ायदे हैं, एडवांटेज है दोस्त। बंडल प्लीज़ पानी वानी छोड़ है अभी बैठा रहे अभी। बंडल कंडक्टर से जो डीएस का वैल्यू है वो बढ़ जाता है, डीएस का वैल्यू बढ़ा। अब आ जाओ, ये सवाल पूछता है बंडल कंडक्टर करने, यूज़ करने से क्या होगा? एल का मान कम हो रहा है, देखो अगर डीएस बढ़ेगा तो एल का मान कम होगा, सी का मान बढ़ेगा। ट्रांसमिशन लाइन में पावर ट्रांसफ़र होती है ना, वो एल के कारण होती है।
अरे कैपेसिटर क्या करे बताओ, कैपेसिटर का पावर ट्रांसफर करने के लिए जिम्मेदार ही एल है। अच्छा जी, तो ये बताइए अगर एल का वैल्यू कम है, यहाँ पर पहुँच जाओ जरा, पी बराबर में ये एक्सएल भी तो कम होगा, है जी। अच्छा, अगर ये कम होगा तो पावर बढ़ेगी। तो दोस्त याद रखना कि बंडल यूज करने से bundle conductor power transfer capability बढ़ती है, इसीलिए तो हमने इसे इस्तेमाल किया। दूसरी बात है, दूसरी चीज ये है कि कैपेसिटेंस का जो वैल्यू है वो बढ़ता है। कैपेसिटेंस का वैल्यू बढ़ने का मतलब ये होता है कि जो स्टेबिलिटी है, पावर ट्रांसफर कैपेबिलिटी बढ़ने का मतलब है स्टेबिलिटी बढ़ती है, कैपेसिटी बढ़ने का मतलब भी यही डिनोट होता है। अच्छा जी, ये, ये बताइए, हमने कहा एल, एल का डिक्रीज होना, कैपेसिटेंस का बढ़ना, यानी कि हम ये कह पाएँगे कि अच्छा पावर फैक्टर के साथ में पावर ट्रांसफर हो सकती है, है ना दोस्त। यही तो है बंडल कंडक्टर के फायदे। ये सबसे ज्यादा तो ये पूछ रहा है यार, ये एल का वैल्यू गिरना और सी का वैल्यू बढ़ना, सबसे ज्यादा तो पेपर में ये पूछ रहा है। और बंडल कंडक्टर बता दो एक ही फेज में एक से ज्यादा ये। तो अभी ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इन्हें बेटा जल्दी से लिखिए। ट्रांसपोज, जैसे सिंपल सवाल, ट्रांसपोजिशन क्यों कर रहे हैं, है ना। आप कहना कि वोल्टेज ड्रॉप को एक तरह से बैलेंस करने के लिए, रिसीविंग एंड पर हमें बैलेंस वोल्टेज मिले, इसके लिए हम लोग ट्रांसपोजिशन कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं? हाँ जी, अरे वायर की पोजीशन को इंटरचेंज करके दोस्त। तो नॉर्मल चीजें हैं यार, इनको याद रखना चाहिए। गौरव जी, मैं अकेला आदमी हूँ दोस्त, तो मैं, मेरा क्लोन तो कोई है नहीं कि मैं रोबोट हूँ कि एक को एप्लीकेशन पे क्लास पे लगाऊँ, एक को यहाँ लगाऊँ। एसएससी का पेपर देने सब लोग जा रहे हैं और सबके लिए ये क्लास है। आप जैसी महान हस्तियों का हमें इंतजार रहता है दोस्त, आप जैसे लोगों का हमें इंतजार रहता ही है कि कब आओगे। हमारा मन भी नहीं लग रहा था कि आप नहीं आए तो कैसे चलेगा, आपके आने से आए बाहर। मतलब सामने एग्जाम है और भाई साहब के एक्सक्यूजेस बहुत हैं। हम यहाँ क्या मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ रहे हैं दोस्त?
हो गया भाई इलेक्ट्रिकल भाई। हम्म। हाँ तो फॉर्मूला तो सबके लिए वही है। हाँ सिंगल फ़ेज़ के लिए यही तो है। ये है। लिखा तो है ये। अरे डीएम ही है। इतना भावुक क्या हो गया? एप्लीकेशन पर हम लोगों ने ढाई महीने पहले एक एस एस सी का कोर्स स्टार्ट किया था। हम लोगों को सिर्फ़ ढाई महीने मिला। मतलब बड़ा इम्पॉसिबल टास्क था हमारे लिए कि ढाई महीने में एसएससी जेई का, क्योंकि टेक्निकल का काफ़ी अच्छा सिलेबस होता है, अकेला मशीन में लग जाता है। गोपाल को पता है, मैंने मशीन को लगभग 120 प्लस आवर है 120 घंटे इन बच्चों को मशीन भी पढ़ाई है और वो भी लगभग एक महीने के अंदर। बारह बारह घंटे की मैंने उन लोगों की क्लासेस ली। और ढाई महीने पहले ये था कि बच्चों को लग रहा था कि नहीं होगा। मैंने इनको हाँ ये डेफिनेटली है, इस चीज़ को मैं भी मानता हूँ, सौ प्रतिशत नहीं कराया, लेकिन 95 कराया। बेसिक इलेक्ट्रिकल बड़े तरीके से, उसके बाद नेटवर्क करवाया, उसके बाद में मशीन, मेज़रमेंट, पावर सिस्टम का जनरेशन भी कराया, ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन भी पूरा, और ये क्या बोलते हैं, fault analysis per unit system भी पूरा, स्विच गियर प्रोटेक्शन में। इसके बाद में वायरिंग, नहीं सॉरी, अर्थिंग, आई रूल, और एक और था हमारे टैरिफ वाला, ये भी। यहाँ तक कि इनको पावर जनरेशन अलग कराया, पावर प्लांट अलग कराया, और बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स। बैटरी बैटरी भी इनको मैंने ये बोला, इन्हें होमवर्क दिया था, तो कुछ ने तो सुना, कुछ ने वो किया ही नहीं।
बैटरी मैंने इनको इसमें कराई है। यहाँ तक कि हमने यू डबल ई टी का वो भी करवा दिया आपको इलेक्ट्रिक ड्राइव, क्योंकि मैंने सब मोटर की स्पीड कंट्रोल और कैरेक्टरिस्टिक्स एक साथ करवाई है। मैंने कुछ बाद के लिए रखा ही नहीं। मेंढक की तरह करे जा रहा है, देखिए। नींद आ रही है ना, उठ जल्दी भाग बाहर, हवा लेके आ ठंडी ठंडी चल। अरे जाना, ठंडी ठंडी हवा लगेगी, दिमाग में दिमाग खुल जाएगा। जब नींद आती है और थकान लगती है, शरीर में दर्द होता है, तो हर इंसान का मोटिवेट होने का कुछ ना कुछ बोलते ना वो मूवी में बटन होता है, ब्रह्मास्त्र मूवी में ना, है ना, तो उसका बटन तो उसकी गर्लफ्रेंड थी। अब तुम्हारे पास में तुम्हारा जीवन सूना सूना सा है, तो तुम्हारे लिए तुम्हारे बटन आपके पेरेंट्स हो सकते हैं दोस्त, है ना। तो सोचा करो, या हो सकता है ना आपके लिए ये हो कि अगर मैं बहुत अच्छा कुछ करूँगा तो मेरे पास भी स्कॉर्पियो गाड़ी होगी, है ना, मेरे वाली गाड़ी का फोटो देखा करो, है ना। तो मोटिवेट होने के लिए जो जरूरत पड़े, हमारी बाइक का जाके फोटो देखा करो। तो ये वैसे थोड़ा ना आ गई है यार। अब नींद भी, मुझे खुद भी नींद आ रही है, खुद शरीर भी दर्द कर रहा है, कंधे दोनों में दर्द हो रहा है। रात को ये टेंशन आ गई कि यार ये करेंगे क्या, परेशान सा था मैं। और तब तक ये रहेगा 16 तारीख तक, जब तक ये पेपर देने के बाद कुछ नए टारगेट सेट करके ना लग जाए, क्योंकि पेपर होने के बाद मैं एनालिसिस को देखता नहीं है। उसके बाद अपन का काम है रिजल्ट देखना, और रिजल्ट आता है फिर हमारे सुंदर सा स्टेटस सज के लग जाता है, हमारा काम, हमारी ड्यूटी पूरी हो गई। तो हम, हमारे लिए काम करने का कारण कुछ और है, तुम्हारे लिए हो सकता है कुछ और हो, तो उसके कारण रहो ना मोटिवेट। अब नींद आने का तो मतलब नहीं है ना, इतनी इंपॉर्टेंट चीजें चल रही है, और नालायक ऐसे कुर्सी पे अलग तरीका है इसका डिफरेंट ना, कुर्सी पे आगे रख के सोए जा रहा है। बल्कि पावर सिस्टम में एक टॉपिक था जिसे मतलब ऐसे जेई में तो बच्चे के आसपास भी नहीं आते या आईटीआई में टच भी नहीं करवाते जैसे, लेकिन पेपर में आता है तो जैसे सर्ज इंपिडेंस की चीजें लिखवानी, जैसे इन बच्चों को मैंने एक टॉपिक कराया था पावर ट्रांसफर वाला, पूरे मुझे डेढ़ से दो घंटे लगे थे पावर ट्रांसमिशन लाइन का सिर्फ एनालिसिस। और ये बच्चा आज हमें पूछ रहा है एप्लीकेशन पे क्लास कब होगी। अब तो सब खेल खत्म हो गया, अब एप्लीकेशन पे थोड़ा ना, अब तो जाके जंग के मैदान में लड़ाई करो, मारो काटो, युद्ध करो, जो मर्जी करना है करो। तीनों याद है अभी जो चीजें करवाई, अंडरग्राउंड केबल, इलेक्ट्रिकल, है ना, परफॉर्मेंस, तीनों चीजें याद है, तीन पेज लगे। अब देखो जी, हम लोग दोस्त मैकेनिकल डिजाइन करते हैं, mechanical design of transmission line.
साथ क्यों बैठे हो भाई? ऐसा लग रहा है कि नाबालिगों की क्लास हो गई बिल्कुल। है? हाँ तीनों छोटे छोटे एकदम से एक साथ बैठ गए ये। उम्र में भी छोटे ही है नहीं? <laughs> नहीं, इनकी उम्र में भी छोटे ही है ये। ऐसा नहीं है कि मतलब हाइट में कम है, उम्र में भी ये छोटे ही है अभी। मैकेनिकल डिज़ाइन देखो बेटा, हम लोग आरएलसी को तो पढ़ चुके मैकेनिकल डिज़ाइन में इसके कुछ बेसिक स्ट्रक्चर्स है। जैसे पहले थोड़ा सा कहानी सुनिए। हम कंडक्टर के बारे में, कंडक्टर के बारे में हम पढ़ते थे। सिर्फ़ उसमें कहानी है। जो ज़रूरी है सिर्फ़ एक फॉर्मूला लिखूँगा। बस एक लिखूँगा। टू एन माइनस वन पे भी नहीं जाना, छोड़ो। हमने सिर्फ़ एक पे चले। Three n square plus three n plus one. ये फॉर्मूले से काम बन जाता है एक न्यूमेरिकल का, अगर आता है। हम लोग के पास अलग अलग मटेरियल है, सुनना जरा। एक होता है हमारे पास में कॉपर। कॉपर की मैकेनिकल स्ट्रेंथ बहुत अच्छी होती है। कॉपर की कंडक्टिविटी बहुत अच्छी है। जब कंडक्टिविटी अच्छी है तो कम क्रॉस सेक्शन एरिया से काम चल जाता है। कॉपर की स्पेसिफिक ग्रेविटी ज़्यादा है। आठ दशमलव सात मान लो, ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। कई बार सीसी लिख देते हैं, क्यूबिक सेंटीमीटर हाँ।
एल्युमिनियम का दो दशमलव सात।
तो ये दोस्त ज़्यादा भारी बनता है। अगर सेम वॉल्यूम में आप एल्यूमिनियम और कॉपर लें तो कॉपर का वेट ज़्यादा होगा। याद है दोस्त? फिर हम लोग चले कि कॉपर को हम लोगों ने वाइंडिंग तक सीमित कर दिया। हमने कहा ट्रांसमिशन लाइन में तो क्योंकि उतनी भारी मात्रा में नहीं है, एल्यूमिनियम बहुत है हमारे पास। एल्यूमिनियम की कंडक्टिविटी कम है, कॉपर का लगभग 60, मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी कम है, अवेलेबिलिटी बहुत है, सस्ता भी है, है ना, स्पेसिफिक ग्रेविटी भी कम, हल्का बनेगा क्योंकि स्पेसिफिक ग्रेविटी 2.7 है बेटा।
तो हम ये कहते हैं कि यार एल्युमिनियम बढ़िया, ठीक है, एल्युमिनियम को हम ट्रांसमिशन लाइन में यूज़ करते हैं। तो प्यारे बच्चों, हमने कहा यार एल्युमिनियम में कंडक्टिविटी तो चलो ठीक है झेल लिया, लेकिन मैकेनिकल स्ट्रेंथ उतनी नहीं है। तो हमने स्टील को यूज़ किया, हमने बनाया ACSR, aluminium conductor steel reinforced. ये इसी के लिए है, स्ट्रेंथ के लिए। तो आपको नॉर्मल एन देगा, आपको पूछेगा टोटल नंबर ऑफ वायर की संख्या बताओ, ये हमारे स्ट्रैंड की संख्या दे दी। चलो जी, फिर हमने कहा चलो ठीक है जी, एक हमने बनाया galvanised iron, sorry galvanised steel. Galvanised steel की कंडक्टिविटी उतनी नहीं थी, लेकिन हमें समस्या ये मिली कि यार मैकेनिकल स्ट्रेंथ बढ़िया, अपने टेलीफोन लाइन में इस्तेमाल करते हो यार, लॉन्ग स्पैन के लिए कर सकते हो। तो हमारे लिए जो फेवरेट है, ए छोटू सबसे लास्ट में गोपाल के बराबर में, तेरा ध्यान कहाँ है, है? चल बता, अभी इससे पहले मैंने क्या लाइन बोली, बोलो बोलो, देख ले क्या लाइन बोली हमने। कहा ना हम हम अपनी टीचिंग को दिल से और आत्मा से जी रहे हैं, हम तेरे चेहरे का एक्सप्रेशन देख के बता सकते हैं दोस्त कि तेरे दिमाग में चल क्या रहा, और जो चल रहा वो इस समय के लिए नहीं है, तो इस समय तो ये चलना चाहिए। तो बेटा फिर हम लोगों ने कहा कि यार गैल्वेनाइज स्टील तो चलिए ठीक था, क्योंकि मेजर जो पार्ट था वो कॉपर, एल्यूमिनियम, एसीएसआर, इसने रोल प्ले किया, टेलीफोन लाइन में कर लिया। फिर हमने कहा जी कैडमियम कॉपर भी तो है, कैडमियम कॉपर में यदि हम कॉपर में वन से टू परसेंट हम कैडमियम मिलाएँ तो कंडक्टिविटी मात्र पंद्रह पंद्रह प्रतिशत के आसपास गिरेगी, लेकिन मैकेनिकल स्ट्रेंथ पैंतालीस पचास प्रतिशत तक बढ़ जाएगी। तो जो बहुत लंबे स्पैन होते हैं वहाँ के लिए हम लोग इसको प्रीफर कर सकते हैं। जैसे समुद्र वमुद्र में हम प्रीफर कर सकते हैं जहाँ लंबे स्पैन पर हमें पोल लगाने पड़े, मैकेनिकल स्ट्रेंथ बढ़िया है लेकिन कंडक्टिविटी अच्छी उतनी नहीं है। तो हमारे लिए पेपर में जो पूछता है दोस्त, पेपर में जो आता है वो आता है कॉपर से संबंधित, एल्यूमिनियम या एसीएसआर से संबंधित। फिर मेरी बात को ध्यान से सुनने, आप पोल या टावर बनाते हैं, पहले ट्रांसमिशन लाइन के दो रूप बनाते हैं, एक बनाते हैं वर्टिकल, ये सिर्फ सुनने का यार, अब एक बनाते हो वर्टिकल, एक बनाते हो हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल में जैसे डेल्टा शेप भी बना देते हो कई बार ना, ट्रायंगुलर शेप, हाँ। तो वर्टिकल लाइन को जब हम देखते हैं दोस्त, तो वर्टिकल लाइन अरे नहीं, प्लस से ही करो। जेबी गुप्ता दादाजी ने, चलो don't take a load. अभी जो दादाजी है ना जेबी गुप्ता जी, उन्होंने परफेक्टली, क्योंकि उस बुक को रेफरेंस माना जा सकता है, तो बिना नहीं रेफरेंस हमारी, कोई कहीं हमारी बुक के भी सवाल को रेफरेंस नहीं माना जा सकता, क्योंकि अभी हमारा नाम उतना बड़ा नहीं हुआ। ठीक है जी, अभी अभी हम एक लोकल है और कोई कहे कि हमारी बुक का भी रेफरेंस नहीं माना जाएगा, और ना ही ये जो भीम गदा वगैरह वगैरह है इनका भी माना नहीं जाएगा, क्योंकि जितनी किताब है ना तीर कमांड और कुछ इस तरह की जो मिलेंगे तुम्हें तो नहीं माना जाएगा, रेफरेंस माना जाएगा, ब्रह्मास्त्र का भी नहीं माना जाएगा, माना जाएगा जो आपकी स्टैंडर्ड बुक्स है, जैसे जे बी गुप्ता जी, तो पेपर बनाने वाले की भी हिल जाता है, भाई गुप्ता जी ने तो ये लिखा है, तो रेफरेंस जो माना जाएगा वो स्टैंडर्ड बुक्स को माना जाएगा, ना कि किसी लोकल बुक्स को माना जाएगा। तो हम लोग ये कहें कि अरिहंत से भी ऊपर अगर हम इलेक्ट्रिकल में कोई नाम रखते हैं तो वो गुप्ता जी का है, उनकी किताब के हर एक चीज को आप रेफरेंस देंगे तो एग्जामिनर इंक्लूड करेगा। ठीक है जी, तो हाँ, तो इसलिए हमने भी ये लिखा है कि काहे का हम जिद करें नंबर कम करवाने के। दोस्त ये वर्टिकल लाइन है, वर्टिकल लाइन हम लो या मीडियम में यूज करेंगे जहाँ कंजस्टेड जगह हो, है जी। और वर्टिकल लाइन में अब तार टूट के जमीन पे ना गिरे, नहीं तो लोगों को नुकसान पहुंचाएगा। तो इनके नीचे ना हम एक तार नहीं रखते, इसे गार्डिंग कहा जाता है, केज टाइप हो गई लो। तो वर्टिकल लाइन में केज टाइप गार्डिंग यूज किया करते हैं। एक होती है प्यारे बच्चों हमारे पास में हॉरिजॉन्टल, इसे हम लॉन्ग सॉरी इसे हम हाई या एक्स्ट्रा हाई के लिए बनाते हैं, ठीक है जी। तो इसके भी नीचे एक वायर ऐसे ही अपना ग्रेडिंग, तो ये होती है दोस्त क्रेडल। कई बार आपको बॉक्स टाइप लिख के कंफ्यूज करेगा, जो कि हमने भी किया था। हाँ, इसी के दो रूप है, कई बार इसे यहाँ लगा के ये क्रेडल को भी बॉक्स टाइप भी बोलते हो।
दिमाग में रहेगा दोस्त। फिर हम पोल पर आते हैं। हमने कहा जी देखो, आज भी हम डिस्ट्रीब्यूशन में रूरल एरिया में, गाँव देहात में आरसीसी के पोल को इस्तेमाल करते हैं। है जी? आरसीसी के पोल की जो उम्र है वो लगभग हमारे 100 बरस तक तो हो जाती है और लगभग ये 100-150 मीटर स्पान भी झेल लेता है, मतलब बीच की दूरी को। स्टील को हम लोग, स्टील पोल्स को, मैं टावर नहीं पोल की बात कर रहा हूँ बेटा, हम लोग सिटीज में डिस्ट्रीब्यूशन में इस्तेमाल करते हैं। लाइफ भी कम है, 50-60 तक चल जाएगा, उसके बाद में 80-100 मीटर के लगभग स्पान ले लेते हैं। बेटा देखो वुडन पोल दोस्त, वुडन पोल में हम लोग वुडन पोल को वैसे देखें तो केरोसिन ऑयल, केरोसिन ऑयल की लेयर वेयर चढ़ाएँगे, ऊपर कैप रखेंगे जिससे पानी वानी का होना पड़े। हम लोग चीड़, साल, शीशम ये लकड़ियाँ हम इस्तेमाल करेंगे, है ना। तो नॉर्मली देखा जाए तो जहाँ टेम्परेरी सप्लाई हम दे रहे हैं, है ना, वहाँ हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। न्यूली डेवलप एरिया में वहाँ हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। पहले तो बड़े ट्रेंड में था ये, पहले H type, A type sub station design करना, बनाना पहले बहुत यूज किया। अब भी हम फॉरेन कंट्री में जहाँ लकड़ी की बहुत अच्छी क्वालिटी की अवेलेबिलिटी है वहाँ इस्तेमाल कर लेते हैं। बेटा इंपॉर्टेंट है टावर। टावर में जैसे नॉर्मल सवाल है जो पेपर में सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है कि 440 केवी के लिए स्टील टावर की हाइट, और ये कहना आप 40-41 मीटर के आसपास, 40 या 41 मीटर के आसपास में 440 केवी, ये सबसे ज्यादा फेवरेट। अब जैसे ध्यान दीजिए, हमने कहा 440 का रेफरेंस हमारा 40 था, या आपको कहे 230, एक ऐसे ही नॉर्मल उदाहरण, आपको कहे जी 232 था, उतनी केवी के लिए क्या करें, तो थोड़ा कम कर लो, 35-36 की रेंज कर लो। आपको कहे जी 130, 110 था, थोड़ा और कम कर लो जी, 32-30 तक कर लो, ठीक है। तो रेफरेंस क्या है आपके लिए, 440 और 40 के आसपास, क्योंकि आप उतने सारे डाटा को थोड़ा ना रट्टा मार सकते हो यार, कुछ ना कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा ना जिससे एक रेफरेंस लेकर हम अंदाजा लगा लें।
सर चालीस से जैसे अगर चार सौ चालीस के वी है चालीस पैंतालीस बहुत ऊँचा हो जाएगा।
हाँ हाँ, तो ये 440 और 765 केवी के लिए वो रेफरेंस है दोस्त, इतने होते हैं, हल्के में थोड़ा ही ले रहे तो मैंने, मकान थोड़ा ही है यार कि 10 फीट पे छाप लोगे।
चार सौ चालीस, सात सौ पैंसठ, ये तार भी कितने नीचे झूले रहते हैं इनसे, दस दस मीटर तो स्पान देखने को मिल जाती है। अब देख लो इतने स्पान देखने को मिलेगी वहाँ से तुम्हें, तो अगर कम रखेंगे तो नहीं चलता। ये तार भी देखो ना कितने ऊपर होते हैं, ढंग से किसी ने जिसके खिसके हुए ढंग से ट्रक या ट्रॉली भर ली गन्ने की, पता चला खींचे पड़ी पूरी लाइन, बहुत ऊँचे ऊँचे लगे होते हैं ये ना। ट्यूबलर पोल भी यूज कर रहे हैं आजकल तो, जहाँ हम लोग लाइन को ट्रैक से या फिर रास्ते से क्रॉस करवाते हैं, वहाँ ट्यूबलर भी हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। गोल गोल वाले पोल ना बहुत ऊँचे अपना बना के, लेकिन उनको भी अलग-अलग जोड़ के हम लोग बनाते हैं ना। ये तो हमारी ये कहानी थी दोस्त। अब हम जैसे तैसे पहुँच गए जी इंसुलेटर पर, है जी। अब देखो दोस्त इंसुलेटर है, याद है ये कहानियाँ, इसलिए मैं आपको ज्यादातर बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, लिखने की कम, ताकि तुम्हारे दिमाग में चीजें सेट रह सके। क्योंकि वैसे लिखने का डेरिवेशन तो फिर बहुत है, फिर वही घबराहट होगी कि यार ये तो फिर वो छूट गया था, वो छूट गया था। इंसुलेटर का काम है कि भाई कंडक्टर को प्रॉपर इंसुलेशन देना। जैसे हम लोग क्रॉस आर्म्स पे इंसुलेटर को रखते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जी हम पोर्सलिन मटेरियल से। पोर्सलिन से बनाते हो, ग्लास से भी हम लोग बनाते हैं, रबड़ से भी बना सकते हैं, लेकिन जो बहुत फेवरेट है दोस्त वो हमारा पोर्सलिन, कैलिन, फ्लैट्सफर और क्वार्ट्स का अलॉय है। पेपर में एक बार आ भी चुका दोस्त। इसके बाद शुरुआत करते हैं पिन टाइप इंसुलेटर। तो आपको नॉर्मली याद रखना है कि अब जो प्रैक्टिकली नहीं तुम्हें चलना, 33 केवी तक हम इस्तेमाल कर लेते हैं, प्रैक्टिकली देखें तो हम 22-25 तक ही प्रीफर करते हैं इसको। इसकी प्रॉब्लम क्या है कि भैया फ्लैश ओवर वोल्टेज है जी। अब इसमें हम लोग रखते हैं, अगर याद हो आपको तो सेफ्टी फैक्टर है जी 10 के आसपास, याद है दोस्त, puncture voltage upon flash over voltage है ना, वेरी गुड। ये हमारा पिन टाइप के लिए अपना जरूरी चीजें थी। पिन टाइप को आप देखते ही पहचान सकते हो, पिन टाइप और पोस्ट टाइप की दिखने में तो लगभग एक जैसा, लेकिन पिन टाइप में तुम्हें नीचे ना एक रोड लगी होगी लोहे वाली ना, जिसमें आप अपना रखोगे और नट टाइट कर दोगे, है जी। और एक रहता हमारा पोस्ट टाइप। पोस्ट टाइप में नीचे ना ग्रूव कटे होते हैं जिनमें आप पेंच को अपना टाइट करोगे नटवट को। तो ये स्विच गियर में बड़ा फेमस हुआ है, जैसे बुशिंग बनानी है, सर्किट ब्रेकर पे लगाने हैं, तो वहाँ पे बहुत फेमस हुआ है हमारा पोस्ट टाइप। अब बात आती है बेटा स्ट्रेन टाइप। देखिए स्ट्रेन जो इंसुलेटर है, ठंडे दिमाग से सुनो कहानी है, स्ट्रेन को हम ट्रांसमिशन में वहाँ इस्तेमाल करेंगे जहाँ कुछ घुमाव होगा या डेड एंड। याद रहेगा बेटा? वेरी गुड। ये हमारा एक डिस्क टाइप इंसुलेटर ही है, अलग अलग डिस्क ही लगी हुई है, तो ये हमारा डिस्क टाइप ही इंसुलेटर सस्पेंशन का ही रूप है, लेकिन इसे हम हॉरिजॉन्टल पोजीशन में यूज किया करते हैं। सैकले जो होता है, चलो तुम्हें अब नॉर्मल भाषा में बताता हूँ। गन्ने की ट्रॉली पे, बग्गी पे रस्सा डाल के घिरनी बनी होती है, इसे खींचते हो तुम, बस वही शेप बिल्कुल सैकले की है। तो 11 केवी से कम नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में जहाँ डेड एंड करना हो, वायर को ऐसे ले गए, इसको लाकर बाँध दिया जी, है जी। डिस्ट्रीब्यूशन में जहाँ घुमाओ कुछ देना हो, वायर को इधर से लाए, इधर निकाल कर ले गए, ठीक है जी। बेटा एक है सस्पेंशन। सस्पेंशन में जो आप देखते होंगे भाई, ये कहानी है जी। आप ट्रांसमिशन में बड़ा फेवरेट है दोस्त, मतलब जिसने अलग कहानी लिखी है। तो ये हमारा है सेल्फ कैपेसिटेंस और ये है शंट, ये टोटल वोल्टेज भी। इसमें जो प्रत्येक डिस्क है 11 केवी के लिए डिजाइन करेंगे। बेटा very very important number of disc निकालना। डायरेक्ट अगर थ्री फ़ेज़ में देगा, जैसे ही कहेगा कि भाई 440 केवी थ्री फ़ेज़ ट्रांसमिशन लाइन, तो डायरेक्ट 11 से डिवाइड नहीं करेंगे, हाँ फ़ेज़ में करेंगे डिवाइड बाय रूट थ्री गुणा 11, तो आपको डिस्क की संख्या मिल जाएगी। हाँ आपसे एक हमारा निवेदन है पर्सनली, प्लीज सवाल को पढ़ लेना, वो सिंगल फ़ेज़ तो नहीं लिख रहा। अगर ये 440 नॉर्मली मजाक कर ली उसने, भले 440 सिंगल फ़ेज़ में बड़ी बहुत बड़ी बात है, लेकिन उसने ऐसे मजाक कर ली कि मैं देखूँ इसके बेसिक सही है कि नहीं, ये सवाल को ढंग से पढ़ रहा है कि नहीं। उसने कहा जी 440 केवी सिंगल फ़ेज़ सप्लाई में कितने डिस्क की आवश्यकता होगी। अब बच्चे ने रट्टा मार रखा, डिवाइड बाय रूट थ्री, और ये ऑप्शन ए मैच कर गया, उसे लगा भाई ये भी सही हो गया। अगर थ्री फ़ेज़ है तभी लाइन को फ़ेज़ में बदलेंगे, सिंगल फ़ेज़ में तो लाइन और फ़ेज़ का मतलब ही नहीं है। परफेक्ट जी, तो ये गलती नहीं करनी है हमें, हमें देख लेना है कि लिख क्या रहा है। अगर हमारे पास में देखो, हम स्ट्रिंग एफिशिएंसी देखते हैं, नंबर ऑफ वोल्टेज, डिस्क की संख्या, डिस्क की संख्या और कंडक्टर के पास वाले डिस्क में वोल्टेज। ठीक है भाई बच्चों? अगर शंट कैपेसिटेंस नहीं होता तो शंट कैपेसिटेंस नहीं होने के कारण स्ट्रिंग एफिशिएंसी 100 प्रतिशत आती है, डीसी में 100 प्रतिशत है, लेकिन शंट कैपेसिटेंस के कारण तकलीफ़ है, दिक्कत है, स्ट्रिंग एफिशिएंसी कम आएगी। तो यहाँ अगर ये V1 है, ये V2 है, V3, तो V1 बराबर V2 upon one plus K, one plus three K plus K square, V upon three plus four K plus K square. अगर दो डिस्क के लिए होता तो V1 बराबर V2 upon one plus K बराबर V upon two plus K। जो K है बेटा,
C one upon
string efficiency बढ़ाने के लिए देखो तरीके लिखा है। क्रॉस आर्म्स को लंबा कर दीजिए, नंबर वन। दूसरा, ग्रेडिंग करिएगा। ग्रेडिंग में कंडक्टर के पास वाले कैपेसिटर का सबसे ज़्यादा मान रखिएगा, राइट जी। तीसरा, गार्ड रिंग को, इसी को स्टैटिक शील्डिंग भी बोलते हैं, जो एक ऊपर को वायर ले जाते हो। खत्म करिए ना, क्यों चक्कर में पड़ रहे हो इतना। इनको पहचानने की आदत का मतलब है कि पहचान आसानी से लेना। कैसे देखो, इनकी एक पिक्चर इमेज सेट करो, नहीं बनवाई लेकिन अपने दिमाग में। जब भी कभी पिन टाइप कहेगा तो पिन टाइप आपने बाहर देखे होंगे रास्ते पे, अपने बकायदा पिक्चर विक्चर दिखा के पढ़ाया है। तो पिन टाइप में नीचे की तरफ़ एक रोड लोहे की ना, जिस पे नट टाइट करना, ये सुविधा पोस्ट में नहीं मिलेगी। ऊपर ग्रूव जैसा वो रहता है, गड्ढा जैसा कंडक्टर रखते हैं ना, वो रहेगा। प्लेट ऐसे डिस्क, बहुत बार आप देखोगे हाई ट्रांसमिशन लाइन में लटका रहेगा। कई बार आप लाइन को घुमाओगे तो वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन में है, तो हॉरिजॉन्टल पोजीशन में दिखाएगा तो वो स्ट्रेन है। लटका हुआ दिखाएगा एक स्ट्रिंग को, लड़ी को, तो वो सस्पेंशन या डिस्क टाइप है। है जी, वही मैंने घिरने वाला एग्जाम्पल दिया, वो दिखाई देगा तो मतलब ये साइकिल है। अब बात आती है स्टे इंसुलेटर की। भाई हम ये कहते हैं कि भाई ट्रांसमिशन लाइन में हमने लास्ट में कोई पोल लगा दिया या डिस्ट्रीब्यूशन में भी, तो उसको सपोर्ट देने के लिए हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो हम लोग ये करते हैं कि भाई यहाँ से लगभग 45 डिग्री होना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिकली नहीं है, 30 के आसपास रहता है ये। तीन मीटर ऊपर हम लोग एक स्टे इंसुलेटर लगा देते हैं ये, ठीक है भाई। इसी को कई बार हम एग इंसुलेटर के नाम से भी जानते हैं।
ठीक है जी। देखो यार बच्चों, कई बार हम ये देखते हैं, एक तो नॉर्मल विधि हो गई, एक आप लोगों को फ्लाई टाइप विधि भी सिखाई जाती है। जब रास्ते, ये एक पोल है, इधर लाइन थी जी, आपने कहा यार सर ये तो रास्ता है, रास्ते के बीच में थोड़ा ना तुम अपने स्ट्रे वायर को लगाओगे, है जी, तो आप क्या करोगे, इस रास्ते के इधर एक पोल लगाओगे, इसे सपोर्ट देके फिर यहाँ, ये फ्लाई टाइप कहलाती है। एक स्ट्रट टाइप है, मान लिया एंड पर कोई बिल्डिंग आ जाती हो तो उससे दो तरीके से हम लोग करते हैं। देखो स्ट्रट विधि एक ये था, इधर से लाइन थी भैया, तो ये इधर को गिरने का डर है, तो एक अन्य पोल से इसे सपोर्ट दे दो, तो ये स्ट्रट टाइप है, है? अरे यार इस तरफ से पोल लगा के सहारा दे दो, इसे गिरने से रोक दो।
सर जैसे मान लीजिए ये है और फिर उसके बाद ये वाला इधर वाला जो लाइन
जैसे डैम में लगाया था वो सपोर्ट।
हाँ हाँ सही कह रहा
समझ में नहीं आता, अपने नोट्स खोलो भाई, वही नोट्स खोलो यार, तीन तीन बार बता दिए चीज तुम्हें। अरे यार ये तार बंधा हुआ है इसमें, तो ये तार इसको अपनी तरफ खींचेगा, गिरेगा नहीं क्या? तो इधर को गिरने से रोकने के लिए इधर एक और खंबा गाड़ दिया तिरछा करके, और क्या है बस, तो ये इधर को झुकने नहीं देगा, इसे स्ट्रट टाइप हो गया बस। कई बार है दिखा के ला इसे तो बिल्कुल। तो ये हो गया जी हमारे इंसुलेटर की कहानी है। स्ट्रिंग, स्ट्रिंग तो एफिशिएंसी होती है, स्ट्रे होता है, स्प्रिंग स्ट्रेन होता है, सैकले होता है, पोस्ट टाइप होता है, पिन टाइप होता है, सस्पेंशन या डिस्क होता है, और एक हमारा स्टे या एग टाइप होता है। फिर अब मेरी, मुझे याद आ गया, सुनो तो मेरी बात, हमने लिखाया भी है, जो सस्पेंशन है इसे तीन तरीके से पढ़ते हैं, एक हैवलेट है, एक सीमेंटेड है और एक कैप या लिंक टाइप है। याद रहेगा ना? वेरी गुड, आप टैलेंट का खजाना हो, आप भरपूर टैलेंट भरा हुआ है। हाँ जी, अब बात करते हैं दोस्त कोरोना की। कोरोना से कौन सा हमें डर लग रहा है? बढ़िया इम्यून सिस्टम रखो, कोरोना का जाए, कोरोना का बाप आ जाए, कहाँ चल दिया, कुछ खाने चल दिया क्या?
देखो बेटा, कोरोना के लिए हमें कुछ चीजों को याद रखना है। जब हम ट्रांसमिशन लाइन, ध्यान से सुनना एकदम पिक्चर की तरह, बस इसके विलन भी हम हैं और हीरो भी हम हैं। है जी? नहीं, विलन तुम लोग हो। अगर पेपर अच्छा नहीं करके आए तो विलन तुम लोग हो फिर। और तुम्हें पता है फिर विलन की क्या हालत करता है इंडियन मूवी में हीरो, है जी? तो वो याद रखना है। आपसे हम क्या प्रॉपर्टी लेंगे अभी बताओ? हाँ नहीं, आप तो अभी उस लायक भी नहीं बने, अभी तुम्हारी कहाँ है, अभी तो तुम्हारे माँ बाप की प्रॉपर्टी है दोस्त। ये शब्द तो दस साल बाद कहता तो अच्छा लगता है। हाँ देखो जी बेटो, कोरोना की अगर हम बात करते हैं तो जब ट्रांसमिशन लाइन के कंडक्टर पास में हो और हम उच्च वोल्टेज को ट्रांसमिट कर रहे हों तो कंडक्टर के सरफेस पर हमें हाई डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ के कारण एक आयनाइजेशन देखने को मिलता है, जिसके कारण प्यारे बच्चों हमें hissing noise, production of ozone, violet glow, बैंगनी, है ना, उसे ही कहा गया है कोरोना। कोरोना के कारण कंडक्टर के सरफेस पर नॉन साइनुसोडल करंट फ्लो करता है और corona near by transmission line के, कम्युनिकेशन लाइन के साथ इंटरफेरेंस के साथ साथ पावर लॉस के लिए भी जिम्मेदार है, याद रहेगा। तो ये बड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कोरोना के कारण कंडक्टर सरफेस पर किस प्रकार का करंट बहेगा, डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑब्जेक्टिव है, नॉन साइनुसोडल करंट बहेगा। पावर लॉस के लिए भी जिम्मेदार था ये कोरोना। कोरोना किसके कारण होता है या किस तरीके से, देखिए याद रखिए, कोरोना जब भी कंडक्टर का सरफेस खुरदरा होगा, मौसम खराब होगा, बारिश वारिश या बादल वादल छाए हुए हैं, तो ऐसे मौसम में फ्री आयंस बहुत ज्यादा होते हैं मौसम में, तो उस समय कोरोना ज्यादा रहेगा। साफ स्वच्छ मौसम में कोरोना कम रहेगा। ठीक है दोस्त, देखो कोरोना की अगर हम लोग बात करते हैं तो कोरोना को कम भी किया जा सकता है। हम कम करने के अलग-अलग तरीके अपनाते हैं। स्मूथ बना दे कंडक्टर को, यस, हम दूरी बढ़ा दें, ये भी तो है। अच्छा जी, हम ये भी कर सकते हैं कि यदि हम लोग एक्स्ट्रा या अल्ट्रा हाई के लिए होलो बनाएँ और जैसे हम दूसरा पढ़कर आए एक्स्ट्रा हाई में हम बंडल कंडक्टर बना दें, बंडल कंडक्टर यूज करने से जो कोरोना होता है वो कम हो जाता है। कंपोजिट कंडक्टर हम हाई वोल्टेज के लिए इस्तेमाल करते हैं, है जी। तो कोरोना से रिलेटेड बेटा कुछ चीजें जहाँ से बहुत ज्यादा रिपीट ये सवाल रहता है। ऐसा नहीं है कोरोना डीसी में नहीं है, कोरोना तो डीसी में है लेकिन कम है।
तो वीसी क्रिटिकल जो वोल्टेज है M naught G naught del naught R log E D by R kilo volt. ये क्रिटिकल डिसरप्टिव वोल्टेज दोस्त, ये जिस पर बनना शुरू होगा, ये जितना ज़्यादा होगा उतना बेहतरीन। तभी ये तकलीफ़ और दिक्कत हमें कॉपर और एल्यूमिनियम में तुलना करने में साफ़ नज़र आई। तो कॉपर का रेडियस अगर कम है, रेडियस अगर कम है तो कोरोना ज़्यादा है। बंडल कंडक्टर से जो रेडियस है वो बढ़ जाती है, तभी तो कोरोना कम है। तो एल्यूमिनियम का कंडक्टर का जो डायामीटर है ना, वो ज़्यादा होता है, इसलिए एल्यूमिनियम में कोरोना कम है। तो वीसी का मान जिसके लिए ज़्यादा होगा वो उतना ही बढ़िया है, उतना ही कम कोरोना लॉस देखने को मिलेगा जी। एक होती है visual voltage M G del naught R one plus zero point three del और log E D by R. देखो जी, एक डेल लिखते हैं दोस्त हम लोग, air density factor 3.92 B upon दो सौ तिहत्तर प्लस टी। बी का मतलब यहाँ बैरोमेट्रिक प्रेशर से होता है, प्रेशर दबाव, और टी मतलब तापमान है। तो ये जो फॉर्मूले वैलिड है ना, वो 25 और 76 इन पे वैलिड है। अगर इनसे अलग दिया जाए तो डेल का मान निकालते हो। एम not irregularity factor है, एकदम स्मूथ कंडक्टर है तो वन है, है जी। थोड़ा सा खुरदरा है तो एक से कम है, ज्यादा है तो भाई और कम है, जैसे point eight B, point nine B, point nine five B, वो आपको देगा एग्जाम में। जो बेटा हमने जी लिया है वो डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ सबको पता है, हवा के लिए 30 केवी पर सेंटीमीटर पीक में होता है और 21.2 आपका आरएमएस में होता है। अब कोरोना पावर लॉस है बेटा, P बराबर दो सौ बयालीस दशमलव दो F plus twenty five upon del under root R upon D V minus V C square into ten power minus kilowatt per kilometre per phase. ठीक है जी, ये दिमाग में जरूर सेट होना चाहिए बेटा, याद रखो। देखो अगर वीसी है, VC inversely proportional to radius देखने को मिलेगा, sorry directly proportional to radius, ये हो गया। और जो P है ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वीसी और रेडियस, इस तरीके से अपना दिमाग में रखो। ठीक है भाई, कोरोना से पीछा छूट जाएगा, क्या बीच की दूरी बढ़ा दो।
हाँ। वही जो बताया। अरे वही तो है, तुमने सब चीज़ें देख रखी है। बस बस सही पकड़ के बिल्कुल। वही है बीमारी। बस तूने तो बिल्कुल नज़रों से बिल्कुल क्लोजली देख रखा भाई। हमने तो दूर से देखा लाइन में, हम वीडियो में खिलाड़ी आदमी है। कभी हाथ में लगा के देखा, कभी इच्छा नहीं हुई। और नहीं तो ये हरा मिलता थोड़ी देर में ही, दशमलव तीन सेकंड में ही। हाँ समझ में नहीं आता, घास है कि लड़का है ये। रियली में यही है बेटा। ओजोन इंडस्ट्री में मतलब इसका एप्लीकेशन भी है। ये मतलब कुछ फ़ायदा भी, ऐसा नहीं है जैसे बेचारा इसे हमेशा हीन भावना से देखो, फ़ायदा भी है। आकाश से बिजली से सुरक्षा भी दिलवाता है लाइटनिंग सर्ज को। दूसरी चीज़ ये है कि safety valve, nuclear power plant में सेफ्टी वॉल्व के तौर पर भी यूज़ किया जाता है। अच्छा, लाइटनिंग अरेस्टर की जब बात कर ही ली तो सुन लो उसे भी। देखो, लाइटनिंग अरेस्टर का काम है, दो दो चीज़ें हैं। लाइटनिंग अरेस्टर, लाइटनिंग अरेस्टर एक डाइवर्टर है, ठीक है जी, और एक सर्ज एब्जॉर्बर है। एक का मतलब रास्ते को डाइवर्ट करना है और एक का लाइट वाली जो आकाश से बिजली गिरी, इससे जो ऊर्जा थी उसे एब्जॉर्ब करना था, है जी। तो जो हम लाइटनिंग अरेस्टर पढ़ते हैं, ये हमारा रखता है एक निगेटिव टेम्परेचर या निगेटिव रेजिस्टेंस वाली विशेषता, या ये कुल मिलाकर ये रखें कि कम वोल्टेज के लिए हाई रेजिस्टेंस ऑफर करता है और हाई वोल्टेज के लिए कम रेजिस्टेंस, नॉन लीनियर रेजिस्टेंस लगा के रखते हो। एक है हमारा, है, अरे यार वो तो बहुत हाई फाई बात कर दी। एक हमारा है रोड टाइप, जिसमें सीधे ऐसे दो रोड। इसमें तकलीफ ये आई कि फॉल्ट या बिजली का प्रभाव समाप्त हो गया, लेकिन इसमें आग फिर भी बनी हुई है। तो फिर हमने हॉर्न गैप, सींग नहीं, लेकिन उसे भी इतना, इसे कहा कि हॉर्न गैप वैसे तो ठीक है, लेकिन आप इसे अकेले को यूज नहीं कर सकते, किसी के साथ मिला के करेंगे। फिर एक मल्टीपल गैप वाला इस्तेमाल किया। लेकिन जो बहुत फेमस हुए दोस्त, एक हुआ एक्सपल्शन टाइप। एक्सपल्शन टाइप दो अलग-अलग लाइटनिंग अरेस्टर को कंबाइन करके, एक हमारा रोड टाइप होता है और नीचे हमारी लगी होती है जी एक ट्यूब।
ठीक है भाई? तो ट्यूब में भरी होती है फाइबर भी, बनवाया भी था मैंने ना। तो इसे 33 केवी तक हम अच्छा मानते हैं एक्सपल्सन को। 33 केवी से ज्यादा के लिए फिर होता है वाल्व टाइप, जिसे हम लोग थायराइड टाइप, हम जो रजिस्टर है हम लोग इस्तेमाल करते हैं नॉन लीनियर रजिस्टर कॉम्बिनेशन को, इसे 33 केवी से ज्यादा के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। क्या नेक्स्ट वाले सेशन में बताऊँगा, अभी तो इतना ही, थोड़ा सा हमारी एक्सरसाइज का समय है। चलिए जी, thank you and all the very best.